Good morning students, Aastha IAS 69 batch के आपकी जो test series स्टार्ट हुई है उस टेस्ट का पहला Discussion आप लोगों के लिए लाया गया है। और हम चाहते हैं कि ये जो test series है सारे बच्चे ज्वाइन करिए, क्योंकि पेपर घर में बैठ के करना और इंस्टीट्यूट में आके टेस्ट देना या ऑनलाइन टेस्ट देना एकदम अलग-अलग चीज़ें हैं। आप रूम में बैठ के मान लीजिए सॉल्व कर रहे हैं खरीद के पेपर, तो उतने अच्छे से आप अपने आप को प्रेजेंट नहीं कर पा रहे। आपको पता है आपका भी आधा मन से ही काम हो रहा है कि घर में हो रहा है। तो जब आप test series को एकदम सीरियसली आके कोचिंग में देते हो तो आपको एकदम सीधा बेनिफिट मिलता है कि आपको चीज़ें लाइवली लगती हैं कि जैसा एग्जाम हॉल का माहौल होता है। आप चाहें तो ऑनलाइन टेस्ट भी ले सकते हैं और ऑफलाइन टेस्ट भी, दोनों प्रकार से ले सकते हैं। जैसा कि आपको पता है 30 सितंबर को बिहार की प्रीलिम्स परीक्षा है, तो बस उसी की शुरुआत में आज पहली टेस्ट की Discussion हम लोग शुरू कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन है और हम लगातार आपसे क्वेश्चंस करते रहेंगे और जहां नहीं समझ में आएगा उसको अच्छे से समझाया जाएगा, ठीक है। भारत में राष्ट्रीय दल के रूप में कौन सा कथन असत्य है? कोई पार्टी लोकसभा में 4 सीटों के अलावा लोकसभा विधानसभा चुनाव में 4 राज्यों में 6% वोट हासिल करती है, क्या उसे राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिलता है? हाँ, बिल्कुल मिलता है कि अगर आपको लोकसभा में 4 सीटें और विधानसभा के रा-, 4 राज्यों में 6% सीटें मिलती हैं तो बिल्कुल उस राष्ट्र, उस पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिलता है। दूसरा, अगर 4 राज्यों में क्षेत्रीय दल का दर्जा प्राप्त है तो उसे 4 राज्यों में कितनी सीटें प्राप्त होनी चाहिए? 2% या 11 जीतता है। तो यह कथन भी बिल्कुल सत्य है कि आप अगर इतना परसेंटेज में पाते हैं 2% या 11 सीट्स तो आपको नेशनल पार्टी का दर्जा, आपकी एलिजिबिलिटी बन जाती है। तीसरा है, हाल ही में आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय दर्जा मिला। आपको पता है कि दिल्ली के केजरीवाल सरकार, पंजाब में भी उन्होंने अपनी बनाई है, गुजरात में भी कुछ सीटें जीती हैं, तो इसी हिसाब से वो क्या है, आम आदमी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल गया। तो आपके पास 3 ऑप्शंस तो क्लियर हो गए। तो कहीं ना कहीं आपको ये चीज अब समझ में आ गई होगी कि जो हमारा चौथा ऑप्शन है वही गलत है। तो वर्तमान में कितनी पार्टी हैं जिनको राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिला है? छह पार्टियों को, छह पार्टियों को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिला है। कौन सी 6 पार्टियां हैं? पहली कांग्रेस, राहुल गांधी जी की, बीजेपी। तीसरी कौन सी है? हमने यही देख लिया, कौन सी पार्टी? आम आदमी पार्टी। चौथी है आपकी नेशनल पीपल्स पार्टी। कौन सी है चौथी? National people's party. नेक्स्ट है आपकी बसपा, बसपा बहुजन समाज पार्टी और लास्ट सीपीआई। तो ऐसी कौन सी दो पार्टी हैं? वर्तमान में 8 पार्टियां हुई थी, तो ऐसी कौन सी दो पार्टियां हैं जिनको हटा दिया गया है? नहीं तो 8 पार्टियों को दर्जा मिला था। क्या आप में से कोई जानते हैं?
तो आपको मैं बता देती हूँ, राष्ट्रीयवादी कांग्रेस पार्टी और दूसरा तृणमूल कांग्रेस। तृणमूल कांग्रेस के बारे में आपको पता है, वेस्ट बंगाल दीदी की पार्टी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय प्रवासी दिवस सम्मेलन के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? जिन बच्चों को मैं करंट अफेयर पढ़ा रही हूँ उन बच्चों को ये क्वेश्चन पता होगा। जैसे सत्रहवां भारतीय दिवस, भारतीय प्रवासी दिवस की थीम डायस्पोरा अमृतकाल में भारत की प्रगति के लिए विश्वसनीय भागीदारी, ये मैंने थीम आपको लिखाई है और ये एकदम सही है। दूसरा, ऑस्ट्रेलिया की संसद सुश्री जनेटा मस्करहन युवा भारतीय प्रवासी सम्मानित अतिथि थी, बिल्कुल थी। तीसरा कि प्रथम भारतीय प्रवासी दिवस 2004 में आयोजित हुआ। बस अब आपको समझ लेना है कि यही गलत है। 2003 में जब मैंने करंट पढ़ाया था क्लास में तब भी बताया था कि जो प्रवासी भारतीय दिवस है वो 1915 1915 से में जब गांधी जी आए थे उसकी खुशी में शुरू किया गया था, ठीक है। जनवरी में 9 जनवरी से शुरू होता है। सत्रहवां प्रवासी दिवस इंदौर में हुआ है। ये तीनों अगर आपने मेरी करंट की क्लास ली होगी तो आपको ये सारे फैक्ट्स पता होंगे, क्योंकि जब मैं करंट पढ़ाती हूँ तो स्टैटिक्स पोर्शन बताती जाती हूँ। नेक्स्ट, भारत का इकतालीसवां अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला, पहली बात तो कहाँ आयोजित हुआ, एक क्वेश्चन ये बन सकता है, नई दिल्ली के प्रगति मैदान में आयोजित हुआ। कहाँ आयोजित हुआ? नई दिल्ली के प्रगति मैदान में। एक क्वेश्चन तो क्वेश्चन में ही आपको प्रिपेयर हो गया। दूसरा, इस अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला का उद्घाटन वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल जी ने किया, बिल्कुल सही। साझेदार राज्य, बिल्कुल सही है, बिहार, झारखंड, राजस्थान। कौन कौन से तीन राज्य हैं? बिहार, झारखंड, राजस्थान। तो क्या फोकस राज्यों में केरल एवं उत्तर प्रदेश है? जी नहीं, ये फोकस राज्यों में नहीं है, आकर्षक राज्यों में है। क्यों? क्योंकि व्यापार तंत्र को यहाँ बहुत मजबूती दी जा रही है। नेक्स्ट, इसकी थीम क्या है, इसका विषय क्या है? Vocal for local, local to global. मतलब जो हमारी घरेलू चीजें हैं उनको हम कहाँ तक ले जाएं, सिर्फ राज्य अपने देश में नहीं बल्कि विदेश में ग्लोबल लेवल पे ले जाएं। जैसे आप लोग जीआई टैग को समझते होंगे, जैसे बिहार की लीची आपको पता है जीआई टैग मिला है। अभी आपको करंट अफेयर से पढ़ाएंगे, बिहार का चंपारण का मरचा चावल को जीआई टैग मिला है। तो ऐसी चीजों को ग्लोबल लेवल तक पहचान दिलाना। नेक्स्ट है, तेलुगु फिल्म आरआर के बारे में कौन सा कथन सही है? नाटू नाटू सॉन्ग तो सबने सुना होगा, स्क्रीनशॉट प्ले से लेके और स्क्रॉलिंग तक सब जगह आता है। अगर मोबाइल चलाते होंगे तो शॉर्ट्स तो खूब सब देखते ही होंगे, तो आप देखते हैं कि हर तीसरा व्यक्ति इस गाने के विषय में बात कर रहा होता है। तो नाटू नाटू ने ग्लोबल ग्लोब अवार्ड 2020 का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार जीता, बिल्कुल।
गाने की क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड थी, बिल्कुल सही। आर आर अवार्ड 2023 को विदेशी संघ में संवेशित किया गया। तो पहले तो ये बताइए, इस गाने के डायरेक्टर और म्यूजिक किसने दिया था? क्या आप लोग उनके नाम जानते हैं? एस एस राजमौली का नाम सुना है आप लोगों ने? वो इस गाने के डायरेक्टर थे और म्यूजिक किसने दिया था? के कीरवानी ने दिया था। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी आपके पड़ोसी राज्य में क्वेश्चन पूछा गया था कि कीरवानी उसका ऑप्शन में आंसर था, तो आपसे दोनों ही चीजें पूछ सकती हैं, क्या कि इस म्यूजिक को डायरेक्ट किसने किया और इसका जो म्यूजिक है, संगीत है, वो किसने दिया। तो डायरेक्ट किसने किया? एस एस राजमौली ने किया। और म्यूजिक किसने दिया? के कीरवानी ने दिया। विदेशी भाषा का नहीं है भाई, हमारी भाषा का संवर्ग है। तो कौन सा आंसर सही होगा? सही होगा वन और टू। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, हाल में ही प्रधानमंत्री ने सिद्धरुद रेलवे स्टेशन पर 1.5 किलोमीटर लंबे विश्व के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का इनॉग्रेशन किया। तो हमेशा जैसे जो लोग पुराने समय से प्रिपरेशन कर रहे होंगे उनको तो लग रहा होगा कि उत्तर प्रदेश का गोरखपुर जंक्शन है। नहीं, वर्तमान में कर्नाटक का हुबली आपका सही आंसर है। अभी कुछ समय पहले ही ऐसा हुआ है कि कर्नाटक के हुबली ने प्रथम स्थान को ग्रहण किया है। सेकंड नंबर पे अभी भी गोरखपुर जंक्शन है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चंद्रयान में कौन सा कथन असत्य है? चंद्रयान भारत का तीसरा मिशन है। हाँ बिल्कुल तीसरा मिशन है, एकदम नाम से ही क्लियर है। वन टू थ्री, ये जो नंबरिंग है ना बेटा, ये नंबरिंग ही उसकी पहचान है, वन टू थ्री। ये आपका सही हो गया। चंद्रमा के दक्षिण में उन्होंने रोवर भेजा है। चंद्रयान को rocket L V M three M four ने लॉन्च किया है, ये भी बिल्कुल सही है। जिस रॉकेट ने लॉन्च किया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको रट लीजिए, एकदम से समझ लीजिए। L V M three dash M four द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट, ये भी सही है, ये भी सही है। आपको चुनना है असत्य, गलत आंसर को चुनना है। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफल लैंडिंग के बाद भारत ऐसा करने वाला दूसरा देश है। तो देखिए, कुछ देश हैं जो हमसे बेहतर स्थिति में हैं। अमेरिका को आप जानते हैं, नाम सुना है, और आपको पता है कि इन चीजों में चाइना भी ठीक ठाक प्रदर्शन करता है। तो हम तीन देशों के नाम बताएंगे तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा कि भारत दूसरा देश ना होकर चौथा देश है या फोर्थ पोजीशन पे है। तो पहला है आपका अमेरिका, दूसरा है आपका रशिया और तीसरा है चाइना। तो अब आपको समझ में आया कि आपका ऑप्शन सी क्या है, यही गलत है, और आपको क्या आंसर चुनना है, असत्य, गलत आंसर को चुनना है। ठीक है, चंद्रयान तृतीय में लैंडर का विक्रम और रोवर, जो लैंडर का नाम है वो क्या है, विक्रम, और रोवर का क्या नाम है, प्रज्ञान दिया गया है। तीन इंपॉर्टेंट Discussion की, कौन सा चंद्रयान भेजा गया, तीसरा भेजा गया, किस रॉकेट के माध्यम से भेजा गया, L V M three dash M four के माध्यम से भेजा गया। जो आपका लैंडर है उसका नाम विक्रम है, जो आपका रोवर है उसका नाम प्रज्ञान है। और इससे पहले कितने देशों ने किया है, तीन देशों ने कर दिया है। किसने, अमेरिका, रशिया और चाइना। तो यहाँ तक बेटा आप लोग को बात समझ में आई, आगे बढ़ाया जाए इसको। हाँ, अब आता है राष्ट्रीय जल पुरस्कार। ये जो अवार्ड्स मिले हैं वाटर के लिए उसका Discussion है कि सर्वश्रेष्ठ राज्य आपको हमने करंट अफेयर्स में पढ़ाया है, एमपी। सर्वश्रेष्ठ जिला गंजम उड़ीसा। यही एक करंट अफेयर आपको और बताते हैं। जब हमने आपको करंट अफेयर पढ़ाया था तो हमने बताया था महिलाओं के लिए सबसे सुरक्षित थाना उड़ीसा का ही था। क्या आप लोग को नाम याद आ रहा है? अशिका। और क्या आप लोग को याद है दूसरा कौन सा था? उत्तराखंड चंपावत का। और तीसरा बिहार का अरवल पुलिस थाना सबसे सुरक्षित पुलिस थानों में आता है। ठीक है, हमने इसलिए कनेक्ट कर दिया कि आपको थोड़ा सा याद रहे, करंट अफेयर्स को जोड़ते चलें कि आपको पता चले। सर्वश्रेष्ठ उद्योग Barauni thermal power station Bihar, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है बिहार के दृष्टि से कि आपको पता हो, सीधे यही एक क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि सर्वश्रेष्ठ उद्योग का दर्जा इस बार किसको मिला है, तो किसको मिला है? Barauni thermal power station Bihar को मिला है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत दुब्बा ग्राम पंचायत बिहार। तो क्या करंट अफेयर्स में मैंने आप लोग को बताया नहीं है? अगर आपको बताया होगा तो आपको याद होगा कि तेलंगाना के काठ गोदाम के भद्रारी, कौन सी जगह? तेलंगाना के काठ गोदाम, कौन सा विलेज बोल रही हूं? भद्रारी, भद्रारी विलेज। तो आपसे पूछा है कि इनमें से कौन सा असत्य है, तो आपका ऑप्शन डी असत्य है। ठीक है, बात समझ में आ रही है आपको? Discussion में कोई डाउट हो तो आप लोग मैसेज करेंगे तो मैं समझाऊँगी और अच्छे से।
हाल ही में मणिपुर हिंसक घटनाओं की जांच जिसके अध्यक्षता में न्यायिक आयोग का गठन किया गया। थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि क्यों ऐसा हो रहा है। दो ग्रुप हैं जिसके चलते लड़ाई हो रही है, दो ट्राइबल्स ग्रुप हैं, एक एक का नाम महती है। महती इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि अभी रिसेंट में पिछले दो तीन महीनों के करंट अफेयर्स में जब बच्चों को मैं पढ़ा रही थी तो मैंने बताया था कि महती को एसटी का दर्जा दिया गया है। पहले एससी ग्रुप था। आपको पता है कि जब भी ट्राइबल्स का दर्जा मिलता है तो थोड़ी रिजर्वेशन पॉलिसी में उनको हेल्प हो जाती है। नागा, कुकी और महती के आपस की लड़ाइयों का परिणाम मणिपुर में है और इसका जो भी हिंसा हुआ है उसके लिए न्यायाधीश अजय लांबा जी को न्यायोग आयोग गठन के लिए बनाया गया है चेयरपर्सन। मैं जब भी पढ़ाती हूँ तो मैं अक्सर बोलती हूँ कि जब भी कोई समिति होती है तो किसी व्यक्ति के नाम पर होती है, तो इसीलिए यहाँ पर जिनका नाम आ रहा है न्यायाधीश अजय लांबा जी का आ रहा है। ठीक है, अब बुक की बात होती है तो बुक की बात में आ रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा सुमेलित नहीं है। बुक्स और राइटर्स हैं, आप देखते हैं परीक्षा में एक दो प्रश्न हमेशा मिल जाते हैं। तो पहली पुस्तक है मैडम प्रेसिडेंट। तो मैडम प्रेसिडेंट जिसने लिखी है, क्या आपको नाम पता है? जी बिल्कुल सही है, संदीप साहू जी ने लिखी है, तो बायोग्राफी ऑफ द्रौपदी मुर्मू। और जैसा मैंने उनके बारे में बहुत नहीं पढ़ा, पर जितना पढ़ा है आपको पता है कि हमारी प्रेसिडेंट एक ट्राइबल ग्रुप से आती हैं। और जब भी मैं करंट अफेयर्स पढ़ाती हूँ या मैं महामहिम राष्ट्रपति जी के बारे में कुछ बोलती हूँ तो मैं हमेशा बोलती हूँ कि शायद यही खूबसूरती है हमारे संविधान की, क्योंकि ट्राइबल्स एक तो पॉपुलेशन में बहुत कम है। अगर हम बात करें अकॉर्डिंग टू सेंसस ऑफ 2011, 8.6 के आसपास इनका डेटा है। सोचिए हमारे देश की ऐसी आबादी जो 10% से भी कम है, और कितनी खूबसूरती है संविधान की कि भारत के सर्वोच्च पद पे उनको स्थान मिला है। और देखिए मैं महिला हूँ, मैं इसलिए नहीं बोल रही हूँ कि आप सोचें कि मैडम महिला है इसलिए महिलाओं को बोल रही है, मैं इसलिए बोल रही हूँ कि आधी आबादी जो महिलाओं की है, आपको पता है बहुत प्रयास के बाद भी बहुत अच्छी पोजीशन पे नहीं जा रही है, पर जब देश की इतनी बड़ी पोजीशन पे कोई ट्राइबल ग्रुप की महिला पहुंचती है तो नो डाउट वो देश की संवैधानिक स्थिति को दर्शाता है कि कितना खूबसूरत संविधान है जिसने हर तबके के लोगों को प्रवेश हर जगह दे रखा है। ठीक है, तो यहाँ पे बात होती है madam president, the biography of Draupadi Murmu, Sandeep Sahu. दूसरी है Draupadi Murmu from tribal hinterlands to Raisina Hill, Kasturi Ray, ये भी सही है और ये भी सही है। The broken glass and autobiography T N Seshan. क्या टी एन शेषन के बारे में आप लोग जानते हैं? टी एन शेषन हमारे देश के मुख्य चुनाव आयुक्त थे। क्या थे? मुख्य चुनाव आयुक्त, चीफ इलेक्शन ऑफिसर थे। ठीक है, before we innocent Emily Henry, क्या बोल रही हूं मैं? Before sorry before We were innocent, तो इसकी जो राइटर हैं उनका नाम है एला वर्मन। तो बस जब ये तीन सही हैं तो आपका गलत आंसर क्या होगा? Before we were innocent, Ella Varman. मैं सारे आंसर थोड़े आपको लिखते जा रही हूँ कि आप अगर Discussion के साथ आप लिखते चलेंगे तो आपके लिए इजी रहेगा। नेक्स्ट, फिल्म फेयर पुरस्कार 2023 के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? सर्वश्रेष्ठ फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी सही है। तो जब बात हो रही है अभिनेत्री की तो आलिया भट्ट है, निर्देशक में संजय लीला भंसाली है, ये भी सही है। तो गलत क्या है? सर्वश्रेष्ठ अभिनेता। तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसको मिला है? सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड मिला है राजकुमार राव। ठीक है, किसको मिला है? राजकुमार राव। चालू वित्त वर्ष में 2023 में, चालू वित्त वर्ष में 2023-24 में भारतीय आर्थिक वृद्धि के संदर्भ में कौन सा अनुमान गलत है? पहला डेटा है वर्ल्ड बैंक की ओर से 6.99, यही डेटा बिल्कुल सही आया है। दूसरा है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इन्होंने दिया है 5.9 percent. World bank and IMF दोनों की स्थापना लगभग 1945 के आसपास हुई थी। वर्ल्ड बैंक जुलाई 1944 में स्टैब्लिश हुआ था और जब आईएमएफ आपका 1945 में स्टैब्लिश किया गया था। ऐसा क्यों हुआ? आफ्टर सेकेंड वर्ल्ड वॉर इतना ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हुआ तो उन सब चीज़ों को ठीक करने के लिए और भविष्य में ऐसी चीज़ें ना हो, बहुत सारी चीज़ों को ध्यान में रख के इन दो संस्थाओं का निर्माण किया गया। और ये संस्थाओं का जो हेडक्वार्टर है कहाँ है? वॉशिंगटन डीसी में है, अमेरिका में है। एशियन डेवलपमेंट बैंक, इनका भी जो डेटा है 6.4 परसेंट, ये भी सही है। और इसका मुख्यालय मनीला, फिलीपींस की कैपिटल में है। अर्थात कौन सा गलत है? उपयुक्त में से कोई नहीं। इसमें सारे ही आंसर आपके सही है, मतलब ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है, क्योंकि आपसे ये पूछा है ना कौन सा गलत है, तो सारे ही सही हैं, तो उपयुक्त में से कोई नहीं। जैसा आपके बिहार का पैटर्न होने वाला है, आपको पता है पांचवा ऑप्शन खत्म कर दिया गया है, तो आप प्रिपेयर रहिए कि उपयुक्त में से कोई नहीं या इनमें से सभी आपके पास ऑप्शन आएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने दुनिया के पहले सीएनजी टर्मिनल ब्राउन बंदरगाह की आधारशिला कहाँ रखी? तो सीधा आंसर देते हैं, भावनगर गुजरात में रखी। कहाँ रखी?
भावनगर गुजरात में रखी। हम, हमने जब करंट अफेयर्स पढ़ाया था, सीएनजी का फुल फॉर्म क्या है? कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस। ठीक है, ब्राउन बंदरगाह। देखिए जब भी एफडीआई आती है दो फील्ड्स में आती है, एक ग्रीन फील्ड के तहत आती है, एक ब्राउन फील्ड के तहत आती है। जो ग्रीन फील्ड होती है उसका मतलब है कि कोई नई कंपनी में इन्वेस्टमेंट हो रहा है। ठीक है, ब्राउन फील्ड के तहत कि कोई कंपनी पहले से चल रही है उसमें किसी तरीके से एफडीआई आ रही है। ठीक है, तो ब्राउन फील्ड के तहत भावनगर गुजरात में हवाई अड्डा लगा, सॉरी बंदरगाह लगाया जा रहा है। हाल ही में छठवां भारत अरब सहभागिता सम्मेलन 2023 में कहाँ आयोजित किया गया? कहाँ आयोजित किया गया? न्यू दिल्ली में आयोजित किया गया। ये क्वेश्चन बहुत चर्चा का विषय बना हुआ है कि किस न्यूज चैनल में लीसा नाम की, क्या नाम है? लीसा। आपसे नाम भी पूछा जा सकता है इंग्लिश वाले बच्चों का, लीसा नाम की आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट न्यूज एंकर को लॉन्च किया। किसने लॉन्च किया है? ओ टीवी। ओ का मतलब यहाँ किस स्टेट को डिनोट कर रहा है? ओडिशा ने इसको एक्नॉलेज किया है। ओडिशा ने पहली बार, और आप इनका वीडियो देखिए, सच में लग ही नहीं रहा है कि शी इज रोबोट. भाई वो एकदम मनुष्य जैसी लग रही हैं। मुझे तो एकदम आश्चर्य हो रहा था देखकर कि वाह, मतलब ऐसा फॉर्मेशन है। अब बात आती है विश्व में महिलाओं के संदर्भ में कौन सा कथन सही है। महिलाओं की स्थिति में बात ही कर रहे थे तो पूरा डेटा ही इन्होंने दे दिया है। चलिए फिर चर्चा करते हैं। हाल ही में कोलंबिया में 25 वर्षों में पहली बार महिलाओं के लिए सैन्य सेवा खोली गई है। आपको पता है भारत में भी अभी कुछ समय पहले ही सारे फील्ड्स में ओपन किया गया है, वरना मेडिकल वगैरह के क्षेत्रों में थी, आर्मी वगैरह के, इसलिए एफएमसी मेडिकल कॉलेज वगैरह प्रवेश था, बट ऐसा लड़ने के लिए आपको नहीं था। मैं अक्सर जब करंट अफेयर्स पढ़ाती हूँ तो ऐसा पहली बार हुआ कि कोबरा बटालियन में पहली महिला संचालक के रूप में गई है। तो भारत में बहुत सारे क्षेत्रों में अब खोला जा रहा है। तो इसी तरह कोलंबिया में 25 वर्षों में पहली बार महिलाओं की सैन्य सेवा खोली गई, बहुत इंपॉर्टेंट है। नताशा पर्क मुशर, इनका नाम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नताशा पर्क मुशर को स्लोवेनिया की पहली महिला राष्ट्रपति चुना गया, बिल्कुल सही है। जब मैं आपको करंट अफेयर्स पढ़ाती हूँ तो मैंने आपको बताया अभी था कि जब भी विश्व में कहीं कुछ पहला हो रहा है वो आपके लिए अपने आप इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो विश्व में पहली बार किस देश में? स्लोवेनिया में नताशा पार्क मुशर को पहली महिला राष्ट्रपति चुना गया, बिल्कुल सही। न्यूजीलैंड की संसद में पहली बार महिलाओं की संख्या पुरुषों से अधिक, और ये भी एकदम सही है। तो इसका क्या ऑप्शन होगा? पूछा है ना कौन सा कथन सही है, तो उपयुक्त में सभी, क्योंकि तीनों कथन इसके एकदम सही हैं। ठीक है, अब बात होती है वर्ष 2047 तक भारत को ऊर्जा स्वतंत्र राष्ट्र बनाने के लिए कौन सी राष्ट्रीय मिशन को शुरू किया गया है। ये दिसंबर जनवरी करंट अफेयर्स में मैंने पूरा हरित हाइड्रोजन मिशन के बारे में लिखाया है, और कब तक टाइम पीरियड बताया है? 2047 तक, दो तक भारत को ऊर्जा स्वतंत्र राष्ट्र बनना है। मैंने आपको कई बार एग्जाम्पल दिया है कि 2015 में हमने बहुत अच्छे से काम करना शुरू कर दिया है। पहला एयरपोर्ट भारत में जो फुली सोलर एकोमोडेशन से चला, क्या नाम है उसका? कोची, केरल। इंटरनेशनल इंदिरा गांधी एयरपोर्ट में पढ़ाते वक्त सैकड़ों बार बता चुकी हूँ कि 94 percent solar energy and 6 percent hydro power energy से चल रहा है। तो ऐसे बहुत सारे संस्थान जहाँ पर रिन्यूएबल एनर्जी या ग्रीन एनर्जी का प्रयोग किया जा रहा है। ठीक है, तो हरित हाइड्रोजन का भी प्रयोग उसी ग्रीन एनर्जी के स्वरूप में आ रहा है। और क्या कर रहे हैं अपने देश को हमें क्या कब तक बनाना है? दो क्वेश्चन है इसमें, एक कौन सा राष्ट्रीय मिशन है? राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन। दूसरा कब तक? 2047 तक। आपसे प्रश्न पलट कर भी तो पूछ सकता है। पेपर देने का यही तो फायदा है, इसलिए मैंने आपको पहले ही अनाउंस कर दिया कि अगर आप टेस्ट का Discussion करते हैं तो आपको सबसे पहले यही फायदा मिलेगा कि आप एक साथ कई सारे क्वेश्चन को देख पाएंगे। ठीक है, अब एक क्वेश्चन में दो क्वेश्चन आपको मिले, यहाँ पे तीन फैक्ट्स मिले। अब नेक्स्ट आता है आपका कि निम्नलिखित में नाटो का सबसे नवीनतम सदस्य कौन है? तो तुरंत ही बताते हैं, फिनलैंड है। और अभी तक नाटो के मेंबर्स की संख्या क्या थी? तीस थी। अब इसके जोड़ने से क्या हो गई? थर्टी वन हो गई। तो निम्नलिखित में नाटो का सबसे नवीनतम सदस्य कौन सा है? फिनलैंड है। थर्टी फर्स्ट नंबर पे उसकी रैंकिंग है। अब नेक्स्ट आता है कि विश्व में मलेरिया रिपोर्ट 2022 के बारे में कौन सा कथन असत्य है? अजरबैजान और तजिकिस्तान मलेरिया उन्मूलन हो चुका है। यहाँ पे इन्होंने मलेरिया को एबॉलिश कर दिया है, मुक्त घोषित कर दिया है। आपको पता है कि लगातार कुछ सालों तक अगर कोई बीमारी रिपोर्ट नहीं होती है तो उससे उस देश को मुक्त घोषित करते हैं। 27 मार्च 2017 को हमारे पूरे देश में पोलियो मुक्त घोषित कर दिया गया। ऐसा इसलिए माना जा रहा है कि अभी तक कोई मामला दोबारा रिपीटेंस में नहीं आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण पूर्व एशिया में भारत 2021 में 79 परसेंट जिम्मेदार है। जी मतलब साउथ ईस्ट एशिया में सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? भारत पे आ रही है। पॉपुलेशन में ज़्यादा है, जब भीड़ ही हमारे यहाँ ज़्यादा है तो रिस्पॉन्सिबिलिटी भी तो हमारी ही होगी ना, सब चीज़ें हम पर ही आएंगी। ठीक है, नेक्स्ट, भारत में मलेरिया उन्मूलन का प्रयास 2018 में शुरू किया गया। तो हम जब करंट अफेयर्स पढ़ा रहे थे, हमने आप लोगों को बताया था कि कब होगा, ये हमने कई बार बताया है और जिन बच्चों को हमने बताया है हम चाहते हैं कि वो आंसर करें। कब था? हमने बताया था 2027 और टीबी के लिए हमने सैकड़ों बार बताया है कि 2025 सरकार की टैग लाइन है टीबी हारेगा देश जीतेगा। तो 2000।
<coughs> सॉरी, हमने आपको बताया कि 2027 तक मलेरिया को समाप्त कर दिया जाएगा और जड़ से खत्म करने की बात जो हो रही है वो क्या है, 2030 है। और बाकी क्या बात कह रहे हैं कि भाई हम हटाने का प्रयास कर रहे हैं कब तक, 2027 तक, मतलब 30 तक कोई भी मामला नहीं आना चाहिए। तो ये बात आपको यही क्लियर हो गई कि क्या गलत है इसमें। ये वाला क्वेश्चन असत्य है। मलेरिया उन्मूलन हेतु प्रयास 2018 में हुई थी। वैश्विक स्तर पर मलेरिया मुक्त देशों की संख्या 42 बढ़ गई। देखिए चार फैक्ट्स हैं इसमें। पहला, आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि कौन से ऐसे देश हैं जिन्हें मलेरिया मुक्त घोषित किया गया है, तो अजरबैजान, तजाकिस्तान। दूसरा कि दक्षिण पूर्व एशिया या साउथ ईस्ट में भारत की रिस्पॉन्सिबिलिटी कितनी है, 2021 में 79% आई थी। फिर हमने दो डेटा आपको यहाँ और बताया कि पहला प्रयास आपको जो रखना है 2027 तक रखना है और जड़ से खत्म करना है 2030 तक। कितने देश हैं जो मलेरिया मुक्त हो चुके हैं, 42 कंट्री आपकी मलेरिया मुक्त हो चुकी हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट आता है वर्ष 2023 क्रिकेट की मेजबानी संयुक्त रूप से किसने की, तो पाकिस्तान, एक सेकेंड सॉरी, पाकिस्तान और श्रीलंका ने की है। क्या मैं सही बोल रही हूं कि आप लोग बताएंगे मुझे? <coughs> ठीक है। मलेशिया, मलेशिया ओपन बैडमिंटन के संदर्भ में ये मैंने आपको लिखवाया है करंट अफेयर्स में, अगर आपको याद होगा तो जब मैं गेम्स पढ़ा रही थी तो मैंने बोला था कि अगर कभी भारतीयों के नाम आते हैं तो वो मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, हालांकि इसमें भारतीयों के नाम नहीं है पर फिर भी। पुरुष एकल में <clears throat> विक्टर एक्सलेन सही है, महिला एकल में अकाने यामागुची सही है। आपसे पूछा है सुमेलित नहीं है, तो पुरुष युगल में लियांग वीकेंग और वांग चांग नहीं है, तो कौन है? इसमें दो नाम आए हैं, मिस्टर फजान का नाम आया है और <clears throat> एक नाम आपका आया है मोहम्मद रिहान। फजल और मोहम्मद रिहान दो नाम आए हैं। कौन से नाम आए हैं? साइड में लिख दे रही हूं, फजल प्लस मोहम्मद रिहान। ठीक है, तो कौन सा आपका गलत हो गया? सुमेलित नहीं है। महिला युगल चेन क्वेंगचेन एंड जिया जिफान, ये भी सुमेलित हैं। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न आपका आता है, हाल ही में मिश्र देशों द्वारा भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सर्वोच्च सम्मान से नवाजा गया, ऑर्डर ऑफ नाइल।
ठीक है, आप आ, वर्तमान में एक क्वेश्चन मैंने भी देखा था, पूछा था कि इजिप्ट के या मिस्र के राष्ट्रपति कौन है, क्या क्वेश्चन आपको पता है? अल फतेह सीसी का आपने सुना है? ठीक है, उन्हीं के विषय में बात हो रही है। हाँ, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किस देश की एक निजी स्पेस कंपनी द्वारा मीथेन लिक्विड ऑक्सीजन, आपको पता है कि मीथेन एक ऐसा गैस है जो बायोगैस के रूप में प्रयोग किया जाता है। मीथेन का formula C H four plus C लोग बायोगैस के लिए यूज़ करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे कह रहा है कि मीथेन लिक्विड ऑक्सीजन किस देश की निजी स्पेस कंपनी ने लॉन्च किया है? तो चाइना ने लॉन्च किया है। किसने लॉन्च किया है? चाइना ने लॉन्च किया है। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल में ही जापान किस देश के छात्रों के लिए छात्रवृत्ति की शुरुआत कर रहा है? भूटान के लिए कर रहा है। ठीक है, जैसे जो देश बहुत अच्छे से ग्रोथ नहीं कर रहे या डेवलपिंग कंट्री है तो उनको कौन सहयोग करता है? डेवलप कंट्री करता है। ठीक है, यहाँ पे चाइना, यहाँ ऑर्डर ऑफ नाइल। इतना आप लोग को क्लियर हो गया है। जब भी हम डेवलप्ड या डेवलपिंग देशों की बात करते हैं, शब्द का प्रयोग करते हैं, बहुत बेसिक सी परिभाषा है। डेवलप कंट्री वे देश हैं जहाँ पे ह्यूमन, फिजिकल और नेचुरल रिसोर्सेज की पर्याप्त मात्रा पाई जाती है। अब बात करते हैं डेवलपिंग या विकासशील देशों की। ऐसे देश जहाँ पर फिजिकल और नेचुरल रिसोर्सेज तो जैसे तैसे हैं ही, उनका यूटिलाइजेशन बहुत हो नहीं पा रहा, तो स्पेशली वहाँ पे ह्यूमन रिसोर्स है वो ये होता या तो फुली यूटिलाइज हो नहीं पा रहा है या पार्शली उसको यूटिलाइज करने की शक्ति नहीं रह रही है। कुछ ऐसा जैसे कि भारत की स्थिति, हमारे पास इतना सारा यूथ, पर क्या सारे यूथ को काम है? नहीं है। मैं हमेशा बोलती हूँ कि सबको सरकारी या नौकरी नहीं मिलेंगी, तो अपना स्टार्टअप, अपना बिजनेस, इन सब चीज़ों पे विषय पे बात करते हैं। आ, मैं कुछ चीज़ों पे आ, बोलती हूँ कि जैसे अगर आपकी योग्यता है कि आप पीएचडी कर रहे हैं और आप चाय की दुकान खोलें, ताना नहीं मार रही हूँ मैं, टॉन्ट नहीं कर रही हूँ, बट वो अंडर अनएम्प्लॉयमेंट है ना, अंडर अनएम्प्लॉयमेंट की परिभाषा यही है कि आपकी जो योग्यता है आप उससे कम काम करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, यूनेस्को के अनुसार दुनिया की कितनी प्रतिशत आबादी शहरों में रहती है? कितनी प्रतिशत आबादी रहती है? 56%। आपको पता है एशिया देशों में भारत की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। 2011 के आसपास जब सेंसस मैंने देखा था तो 13.1.2 थी।
ये शहरी प्रतिशत था, सोचिए, मतलब सत्तर प्रतिशत, सिक्सटी नाइन परसेंट आबादी गांवों में रह रही है। वर्तमान में ये फोर्टी से फोर्टी परसेंट से बढ़ के कुछ फोर्टी टू परसेंट तक हो गई है, चालीस से बयालीस परसेंट हो गई है। तो ये कह रहे हैं कि दुनिया की कितनी प्रतिशत आबादी शहरों में रहती है? Fifty six percent. कुछ देश ऐसे हैं जो हंड्रेड परसेंट अर्बनाइज हैं, हंड्रेड परसेंट, जैसे सिंगापुर, नाको, यहाँ है ही नहीं भाई, गांव है ही नहीं, ये पूरे पूरी तरीके से शहर शहर है यहाँ पे, ठीक है। जलवायु परिवर्तन संयुक्त राष्ट्र पर फ्रेमवर्क कन्वेंशन सत्ताईसवां सम्मेलन के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? बहुत अच्छे से मैंने आपको एक बड़ा पैराग्राफ लिखाया है इसमें करंट अफेयर्स में, और बताया है कोप 27 शर्म अल शेख इजिप्ट में 2022 के नवंबर में हुआ। जब पढ़ाती हूँ तब यही बताती हूँ कि कोप 26 ग्लासगो स्कॉटलैंड में हुआ। 26 कहाँ हुआ? ग्लासगो स्कॉटलैंड। 27 आपका लिखा ही है, तो 28 बताती हूँ, यूएई जब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोप 27 की अध्यक्षता विदेश मंत्री सामे शौकरी ने की, सही है। वहां के फॉरेन मिनिस्टर, फॉरेन मिनिस्टर नहीं बोलते हमारे यहाँ, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर सामे शौकरी ने की, बिल्कुल सही है। इस सम्मेलन में भारतीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व केंद्रीय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने की, बस यही गलत है। तो किसने की? हमारे जो एनवायरमेंट मिनिस्ट्री के चेयरपर्सन हैं या अध्यक्ष हैं, उनका नाम है भूपेंद्र यादव। क्या नाम है? मिस्टर भूपेंद्र यादव। तो अध्यक्षता किसने की है? भूपेंद्र यादव जी ने की है। तो आपका ये आंसर क्या है? असत्य है। और कोप 28 यूएई के दुबई में होगा, ये मैंने पहले ही ऊपर लिख के आपको बता दिया है, ठीक है। आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय मूल पंजाब राज्य से संबंध रखने वाले प्रधानमंत्री ऋषि सुनक किस पार्टी से हैं? तो हमें पता है कंजर्वेटिव पार्टी से हैं, और तथाकथित जैसा कि हम हमेशा कहते हैं भारतीय अमेरिकी या भारतीय इंग्लैंड, वैसे ही समझ लीजिए कि भारतीय मूल के पंजाब राज्य से संबंधित ऋषि सुनक किस पार्टी से हैं? कंजर्वेटिव पार्टी से हैं। नेशनल हेल्थ सर्वे पांच के आंकड़ों के अनुसार 93.2% संस्थागत प्रसव के साथ बिहार के किस जिले में किस जिले ने राज्य में अव्वल रहा? इस प्रश्न का आंसर थोड़ा हम रुक के देंगे क्योंकि हम चाहते हैं आप बताएं क्या है इसका आंसर।
आप लोगों ने आंसर दे दिया, मैं बताती हूँ। इसका आंसर है मुंगेर। ठीक है, बिहार स्पेशल जितना आपका स्टैटिक पोर्शन इंपॉर्टेंट है उतना करंट अफेयर्स, तो ये आपका एक इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण प्रश्न है, नोट कर लीजिए अलग से डेटा के रूप में कि 93.2% इंस्टीट्यूशनल प्रेगनेंसी के जो अरेंजमेंट है वो कौन कर रहा है? मुंगेर है। मैंने बहुत बार पढ़ाते वक्त बताया है कि N H R M two thousand five जो कि आशा बहन जी को एक्टिविस्ट को इसीलिए रखा जाता है, वो उनका जो फुल फॉर्म है वो है, उसका मतलब ही यही है कि वो एक्टिविस्ट हैं हेल्थ की। इतनी अच्छी सरकार ने इसके लिए व्यवस्था की है कि सोचो वो भी पैसा देती हैं जो उन महिलाओं को लेकर आती हैं जो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं, और उनका सारा अरेंजमेंट सरकार द्वारा किया जाता है। जब तक बच्चा पेट में है और उसके आने के छः महीने बाद तक माता और बच्चे की देखभाल की व्यवस्था इस योजना के तहत की जा रही है। ठीक है, नेक्स्ट है मैथिली युवा लेखन अक्षय आनंद सन्नी को ओल कतरा छोल कतरा के लिए साहित्यिक अकादमी बाल पुरस्कार मिला, बिहार के किस जिले में है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको फिर देना है क्योंकि ये बिहार स्पेशल है, तो जरा आप दीजिए आंसर, तो फिर हम आगे इसको कंटिन्यू करते हैं। कहाँ के हैं भाई वो? ठीक है, मधुबनी के हैं। कहाँ के हैं? मधुबनी के हैं। और ये क्या था? मुंगेर। वर्ष 2023 में बिहार के किन हस्तियों को पद्मश्री से सम्मानित किया? करंट अफेयर्स में खूब अच्छे से लिखाया है। आनंद कुमार जी, सुभद्रा देवी एवं कपिल देव प्रसाद, तीनों लोग हैं, इनके बारे में बताया है। आनंद कुमार जी को कौन नहीं जानता, सुपर थर्टी के संचालक हैं। सुभद्रा देवी और कपिल देव जी क्या हैं? आर्टिस्ट हैं। बावन बूटी साड़ी के लिए कौन फेमस है? कपिल देव प्रसाद जी हैं, हमने आपको लिखवाया है। और पेपर मेसी पेंटिंग मधुबनी के लिए सुभद्रा देवी जी, तो पेपर मेसी और ये बावन बूटी साड़ी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि 2023 के बिहार दिवस की थीम क्या है? तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि युवा शक्ति बिहार की प्रगति। आपको जितने भी आंसर हमने बताए हैं आप लोग अपना आंसर चेक करते जाइएगा और उनको सही से देख लीजिएगा। ठीक है, ये सारे आंसर हमने आपको टिक भी करवा दिए रिपीट करा के। आगे चलते हैं, जितनी चीजें आपको बता रहे हैं समझ में आ रही है ना बच्चों? कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है?
हिस्ट्री। हम चाहते हैं कि आप लोग test series ज्वाइन करें। बीपीएससी का 69 बैच का test series स्टार्ट हो चुका है और बहुत रीजनेबल प्राइस में। हमने जैसे पहले ही कहा कि अगर आप test series को ज्वाइन करेंगे तो एग्ज़ाम हॉल में अगर आप 20 बार टेस्ट बैठ के लगा चुके हैं और आप 21वीं बार एग्ज़ाम हॉल में बैठेंगे ना, तो एक शब्द जो हम लोग अक्सर बोलते हैं कि अरे वो मिस्टेक हो गई, ह्यूमन एरर हो गया, तब भी होगा, पर उसमें जो कमी आएगी ना वो 99% आएगी। आप जितनी बार एग्ज़ाम के माहौल में बैठकर टेस्ट देते हैं उतनी बार आपको एक रिफ्रेशमेंट जैसा लगता है कि हो सकता है आप पहली बार में बहुत अच्छा ना करें, दूसरी बार में बहुत अच्छा ना करें। आप टॉपर्स के इंटरव्यू सुनिए कि शुरुआत के टेस्ट अच्छे नहीं जा रहे थे, पर लिखते लिखते आप टेस्ट देते देते आप के टेस्ट अच्छे जाने लगते हैं, आपको सारी चीज़ें क्लियर होने लगती हैं। अब देखिए अभी तक हमने करीबन हाँ थर्टी थर्टी के आसपास क्वेश्चंस, और हम देख रहे हैं कि इन तीस क्वेश्चन में कम से कम हमने साठ से सत्तर, सिक्सटी टू सेवेंटी फैक्ट्स को देख लिया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ऋग्वैदिक कालीन देवताओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? अग्नि ने देवताओं और मानवों के बीच मध्यस्थ का काम किया, बिल्कुल सही है, हम लोग पढ़ते हैं। हवन की इसीलिए बहुत वैल्यूबिलिटी थी कि भाई हवन को इसलिए रखा जाता था, आहुति और हवनों का इसलिए पूरा व्यवस्था थी। दूसरा, वरुण को प्राकृतिक संतुलन का रक्षक कहा जाता है, तो एक और दो दोनों ही सही होगा। हमने पढ़ा है कि वरुण को प्राकृतिक संतुलन के रक्षक के रूप में जानते हैं, मारुत को हवा के लिए जानते हैं, क्योंकि वरुण को जल के स्रोत के रूप में जानते हैं तो <clears throat> संतुलन के रक्षक के रूप में जानेंगे। नेक्स्ट है, हड़प्पा संस्कृति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर सही से विचार कीजिए। हड़प्पा संस्कृति में नगरों की पकी हुई ईंटों का इस्तेमाल किया गया, नगरी सभ्यता इसीलिए थी। जैसे हम पढ़ते हैं वैदिक समाज को, तो हम पढ़ते हैं जो वैदिक समाज है वो ग्रामीण सभ्यता है, पर जो हड़प्पा है वो कैसी नगरीय सभ्यता है, पक्की ईंटों का, नालियों का, सब चीज़ों का अच्छा व्यवस्था था, खाने पीने का अच्छा अरेंजमेंट था, खेती बाड़ी का प्रयोग होता था, जानवरों को पालन पोषण होता था। ठीक है, नेक्स्ट, हड़प्पा में मिट्टी की स्त्री की मूर्तिकाएं प्राप्त हुई हैं। देखिए दो एग्जाम्पल हम आपको देते हैं, एक तो जो मोम से पूरी भरी हुई मूर्ति मिली है जिसमें महिला ने अपना एक हाथ कटी के ऊपर रखा और एक जांघ के ऊपर रखा हुआ है, तो हम लोग पढ़ते हैं साक्ष्य के रूप में। दूसरा हम ये भी पढ़ते हैं कि एक महिला के गर्भ से पौधा निकल रहा है, ठीक है, उसको पृथ्वी देवी के रूप में हम मानते हैं। नेक्स्ट, हड़प्पा काल में पशु पूजा का प्रचलन नहीं था। क्या बताइए, हड़प्पा काल में पशु पूजा का प्रचलन नहीं था?
अगर हम पशुपति शिवनाथ की मूर्ति को देखते हैं, शिव जी की मूर्ति को देखते हैं, तो हम देखते हैं कि गैंडा, बैल ये सब बैठा हुआ है और जो पशुओं के देवता हैं उनको पूषण के नाम से जानते हैं। जब आप इतिहास पढ़ेंगे तो आपको ये चीज़ें, ये फैक्ट्स रिकॉल होंगे। तो जब पशु पूजा नहीं है तो उनके देवता कैसे आ रहे हैं? तो यही स्टेटमेंट क्या है आपका? असत्य है। जैसे यहाँ पर पहला और दूसरा हमने आपको उसका डिटेल बताया, क्या बताया कि भाई नगरों में पक्की ईंटों का प्रयोग किया गया है, सही। हड़प्पा में मिट्टी स्त्री की मूर्तिकाएं मिली हैं, दो मूर्तियों के विषय में चर्चा भी की। पशु पूजा के बताए बारे में बताया कि पशुपति शिवनाथ जी की पूजा होती है, शिव जी की पूजा होती है और पशुओं के देवता पूषण है। तो ये गलत और ये दोनों सही, ठीक है। जैन ग्रंथों की रचना प्राकृत भाषाओं में ईसा की छठी सदी में कहाँ अंतिम रूप से संकलित किया गया था? तो जैन धर्म के संस्थापक कौन थे? महावीर स्वामी के स्वरूप में हम जानते हैं, ठीक है। वो चौबीसवें तीर्थकर थे उनके, ठीक है। चौबीसवें तीर्थकर थे तो उनकी जो पहली, उनकी दो ही संगोष्ठियां हुई हैं। पहली कहाँ हुई है? पाटलिपुत्र में हुई है। दूसरी कहाँ हुई है? वल्लभी गुजरात में हुई है और वहां ही उनका अंतिम रूप से संकलन हुआ है। संगोष्ठी कैसे कॉन्फ्रेंसेस होती है ना, आजकल लोग डिस्कशन करते हैं, अपनी चीज़ों को बताते हैं कि हम सही हैं, हमने नया इन्वेंट किया, इन सारी चीज़ों पे चर्चा होती है। इसी तरह यहाँ पर भी है कि ईसा की छठी सदी से कहाँ तक अंतिम संकलित हुआ, तो पहला पाटलिपुत्र में हुआ था, दूसरा कहाँ पे इसका कॉन्फ्रेंस हुआ था या संगोष्ठी हुई थी? वल्लभी गुजरात में, और वहीं पे इसका संकलन हुआ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। गुप्त काल में बौद्ध धर्म के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन से कथन सत्य हैं? इस काल में बौद्ध धर्म को राजाश्रय मिला था, बिल्कुल ठीक है। नालंदा बौद्ध शिक्षा का केंद्र है, है। अगर आपको थोड़ा सा याद आ रहा होगा, कुमार गुप्त जी ने ही नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की है। इस काल में वैष्णव संप्रदाय अधिक लोकप्रिय था। तो गुप्तों के विषय में थोड़ी सी अगर बात करें तो क्या अगर हमें याद आ रहा हो तो वैष्णव संप्रदाय के बारे में चर्चा हुई है इसमें? वो जो समय था उस समय विष्णु भगवान के महत्व को या वैष्णव धर्म को मानना शुरू कर दिया गया था। आपने दो शब्द सुने, शैव संप्रदाय और वैष्णव संप्रदाय। जो वैष्णव संप्रदाय को मानने वाले लोग हैं उनको अलवार कहते हैं, ठीक है। और जो शैव संप्रदाय को मानने वाले लोग होते हैं उनको नयनार कहते हैं।
दो फैक्ट्स हमने आपको और जोड़ के बता दिए। तो हमने बताया कि इस काल में बौद्ध धर्म का राजस्व समाप्त हो गया था, ठीक है। नालंदा बौद्ध शिक्षा का केंद्र बना। इस काल में वैष्णव संप्रदाय अधिक लोकप्रिय हुआ। तो एक, दो, तीन। अशोक के अभिलेखों के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? क्योंकि हम बिहार की परीक्षा की प्रिपरेशन कर रहे हैं और बिहार का इतिहास में अशोक का बहुत महत्व है, तो थोड़े से चारों चीज़ों को अच्छे से देखते हैं। अशोक के अभिलेखों में सबसे पहले 1837 में जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा, एकदम सही है। हम लोगों ने इस चीज़ को बहुत बार इस फैक्ट को देखा है कि 1837 में सबसे पहले जो अशोक के शिलालेख अभिलेख हैं, स्क्रिप्ट्स हैं, किसने उसकी स्टडी की? 1837 में की गई, किसके द्वारा? जेम्स प्रिंसेप के द्वारा। अशोक के खरोष्टी लिपि दाएँ से बाएँ व ब्राह्मी लिपि बाएँ से दाएँ लिखी जाती थी, तो ये भी कथन एकदम सही है कि जो अशोक की खरोष्टी लिपि थी वो दाएँ से बाएँ और ब्राह्मी बाएँ से दाएँ लिखी जाती है, ये भी सही है। अशोक के शिलालेखों में यूनानी और अरमाइक लिपियों का प्रयोग किया गया। जब हम पढ़ते हैं कि अशोक के लिपियों में किस किस का प्रयोग किया गया, तो यूनानी का भी प्रयोग किया गया, अरमाई का प्रयोग किया, खरोष्टी का किया गया। तो अब आपके पास कौन सा चौथा ऑप्शन बच रहा है? बिना पढ़े भी इसको हम टिक कर सकते हैं कि ये गलत है, ये एलिमिनेशन का प्रोसेस है, पर हम थोड़ा सा इसके विषय में चर्चा कर लेते हैं। अशोक के दो शिलालेखों को मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली मंगाया, तो बिल्कुल नहीं मंगाया। किसने मंगाया? फिरोज शाह तुगलक ने मंगाया। किसने मंगाया? फिरोज शाह तुगलक ने मंगाया। ठीक है, नेक्स्ट है आपका महात्मा बुद्ध के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है? उन्होंने आर्य सत्य का प्रचार किया था, उन्होंने बोध गया में ज्ञान प्राप्त किया था, आर्य सत्य का प्रचार किया। क्या आर्य सत्य है उनके? चार से पाँच चीजों के विषय में बात की है, क्या है वो चार से पाँच विषय? सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह। ठीक है, सत्य मतलब हमेशा सच बोले, अहिंसा मतलब हिंसा ना करें, अस्तेय मतलब चोरी ना करें, और अपरिग्रह मतलब आवश्यकता से किसी भी का अधिक का संचयन ना करें, स्टोरेज ना करें। ठीक है, उन्होंने बोध गया में ज्ञान प्राप्त किया, पता है आपको बोध गया के बारे में, उन्होंने वहीं ज्ञान प्राप्त किया है। का जन्म कपिलवस्तु में हुआ था, तो उनका जन्म कहाँ हुआ था क्या आपको पता है? लुम्बिनी का नाम सुना है आप लोगों ने? लुम्बिनी कहाँ है?
कपिल वस्तु में है तो आपका अच्छा एक एक सॉरी एक पॉइंट छूट गया। उन्होंने वैदिक धर्म को अस्वीकार किया। आपको पता है कि उन्होंने वैदिक धर्म की बुराइयों के चलते वैदिक धर्म को अस्वीकार कर दिया था। वो कुछ चीज़ों पे एकदम उनके अष्टांगिक मार्ग थे, वो उनको फॉलो करते थे कि सत्य बोलना चाहिए, बहुत सुखमय बिस्तर में नहीं सोना चाहिए, हमेशा दो भागों में बटा हुआ था। एक पांच नियम गृहस्थों के लिए थे, जो बाकी के सारे नियम थे वो जीवन में कभी शादी नहीं करते थे, उन्हें के रूप में जाना जाता है। तो हमने देखा कि उन्होंने आर्य सत्य का प्रचार किया सही, बोध गया में ज्ञान प्राप्त किया सही, उनका जन्म कपिल वस्तु में हुआ सही, उन्होंने वैदिक धर्म को अस्वीकार किया था सही। मतलब इसमें सभी चारों ऑप्शन आपके सही हैं। घर वाले पेपर को हमने करवाया था? नहीं करवाया था? अच्छा करवा दिया था, ठीक है ठीक। नेक्स्ट टॉपिक है आपका बौद्ध दर्शन के अनुसार चार सत्य के रूप में जानी जाने वाली केंद्रीय शिक्षा। तो उन्होंने बताया था कि दुख के विषय में बात की थी, तो पहले ही पकड़ लेना है आपको, दुख नहीं होगा क्योंकि उनकी चर्चा है यही है, दुख के विषय में बात कर रहे हैं। जैसे एक बार मुझे याद है मेरे जीवन में कुछ ऐसा हुआ तो मैंने अपने सर से कहा कि सर मुझे ऐसा कभी-कभी लगता है कि शायद बुद्ध जी गलत बोल गए हैं कि दुख ईर्ष्या का कारण है, या दुख का मतलब उन्होंने बोला था ना कि ईर्ष्या का कारण दुख का कारण ईर्ष्या है, सॉरी माय मिस्टेक, दुख का कारण ईर्ष्या है, पर मुझे ऐसा लगता है जीवन में दुख का कारण मोह है। आ, कुछ था मेरी फैमिली में इशू था, ट्रेजेडी थी, तो मैंने बोला कि सर अगर ये मोह नहीं होता मैं जीवन में कभी इतनी दुखी नहीं होती जितनी मैं हूँ। पर आ, वो बहुत बड़े ज्ञानी व्यक्ति थे, स्टेटमेंट दिया होगा तो ठीक होगा। तो दुख का सत्य, दुख के कारण का सत्य, दुख के निरोध का सत्य और दुख के निरोध का मार्ग, यही उनकी केंद्रीय शिक्षा है और यही उनके चार आर्य सत्य हैं कि दुख का सत्य, दुख के कारण का सत्य, दुख के निषेध का सत्य और दुख के निरोध के मार्ग का सत्य है कि कैसे भैया जाएं उस मार्ग में कि इस दुख से मुक्ति मिले। आ, मेरे अपने जीवन का अनुभव है कि दुख से आपको एक ही चीज़ छुटकारा दिला सकती है कि आप अपने काम को तन्मयता से करते रहें और वक्त उसमें हो जाता है ठीक थोड़े वक्त के बाद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय इतिहास में पहली बार लोगों के जन्म एवं मृत्यु का पंजीयन किस काल में हुआ? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मुझे लगता है शायद बीपीएससी कई बार पूछा गया होगा। इसका इंपॉर्टेंट आंसर क्या है? मौर्य काल। अगर आपको थोड़ा थोड़ा याद आ रहा हो तो मौर्य काल में छह समितियां थी।
जो भूमि की देखरेख से संबंधित थी, विदेशी वस्तुओं से संबंधित थी, जन्म एवं मृत्यु से संबंधित थी। ऐसी छह समितियों का निर्माण मौर्य काल में किया गया था। मौर्य काल की शासन व्यवस्था की चर्चा किस पुस्तक में की गई है, इसका आंसर आप लोग हमको कमेंट में ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। अपने यूनानी मित्र सम्राट से मीठी मदिरा, अंजीर एवं एक दार्शनिक भेजने का आग्रह करने वाला कौन सा सम्राट था? इसका आंसर आप लोग फिर बताते हैं। कौन था भाई? बिंदुसार। इन्होंने मांग की थी अंत्योकस से कि भैया हमें क्या क्या चाहिए, हमें मीठी मदिरा चाहिए, अंजीर चाहिए, एक दार्शनिक चाहिए। तो इनको कहा गया कि भाई हम आपको अंजीर दे देंगे, मदिरा दे देंगे, भारत को हम क्या दार्शनिक देंगे, भारत तो खुद ही फिलोसफर्स की धरती है, ठीक है। आप लोगों को आंसर रिचेक हो रहे हैं कि मैं दोबारा से टिक लगाती जाऊंगी, आप लोग जैसा कहेंगे वैसा बता दूंगी। क्या ऐसे ऐसे पढ़ दिया जाए थोड़ा इजी होगा, हर बार स्क्रॉल करने से बेहतर होगा। चलिए अब की बार से यही करेंगे। निम्नलिखित में कौन सा सही सुमेलित है? दीवाने ए इमारत संबंधित है ये लोक कल्याण विभाग से। किससे संबंधित है? लोक कल्याण विभाग से। दूसरा दीवाने ए अर्ज सैन्य विभाग से। किसने दिया था दीवाने अर्ज? गयासुद्दीन बलबन ने दिया था, ठीक है। दीवाने मुस्तकराज अतिरिक्त मात्रा में वसूलने के लिए कर का हिसाब रखना, यही सही है। क्या है? दीवाने मुस्तकराज अतिरिक्त मात्रा में वसूले गए कर का हिसाब रखना, ये किसने दिया था? ये अलाउद्दीन खिलजी ने दिया था। नेक्स्ट है दीवाने एक खैरात। अब खैरात तो आप लोग सुनते होंगे ना ये शब्द, खैरात का मतलब क्या होता है? दान। तो दास विभाग तो हो ही नहीं सकता। ये किसने दिया था? फिरोज शाह तुगलक ने दिया था, ठीक है। फिरोज शाह तुगलक ने तीन विभाग दिए थे, दीवाने खैरात दिया था, दीवाने इस्तेहाक दिया था पेंशन के लिए, और दासों के लिए भी एक पूरा विभाग बनाया था। आपको पता होगा सबसे ज्यादा गुलाम फिरोज शाह तुगलक के समय थे, यहाँ तक मुझे आ रहा है एक लाख अस्सी हजार के आसपास गुलाम, ठीक है। तो आपको पता चल गया कि दीवाने एक मुस्तकरात सही सुमेलित है, बाकी सब सुमेलित नहीं थे। मैंने आपको इसलिए डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में बता दिया है। अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था?
आपको पता है देवगिरी साउथ का राज्य है। उस समय शायद बारह सौ अट्ठानवे का समय था और रामचंद्र देव देवगिरी के शासक थे। बहुत खराब स्थिति थी जब उस समय अलाउद्दीन खिलजी ने जब मलिक काफूर के को अपने साथ रखा तो उसने बहुत सहायता की, उनको बहुत विजय दिलाई। तो राणा रतन सिंह, प्रताप रुद्रदेव, राजा रामचंद्र देव को पूरा पूरी जगह इसका प्रभाव था। वारंगल में भी इसने युद्ध किया, तेरह सौ दस में पांड्य राज्य में, मदुरई में, सब जगह इन्होंने आक्रमण किया था। ठीक है, ऐसा नहीं है कि साउथ बचा रह गया था, वारंगल, मदुरई सब साउथ के ही तो पार्ट हैं, देवगिरी साउथ के ही तो पार्ट हैं। ठीक है, निम्नलिखित में कौन सा सुधारक सम्राट तंबाकू की लत से इतना चिंतित था कि उसने प्रतिबंध लगाया? जहांगीर। सीधा आंसर इसलिए दे रही हूँ क्योंकि जाना है इसमें। जहांगीर एक ऐसे सम्राट थे जो खुद तंबाकू की लत से बहुत, और क्योंकि वो इस चीज़ से खुद जूझ रहे थे तो उनको पता था कि एक बार लत लग गई ना तो छूटेगी नहीं। एक क्वेश्चन यहाँ और बताते हैं कि भारत में पहली बार तंबाकू लेकर कौन आया? तो पहली बार पुर्तगीज, पुर्तगाली तंबाकू लेकर आए। कब आए? सोलहवीं शताब्दी में आए। और 1617 का जब समय था जब इन्होंने घोषणा की कि भैया प्रतिबंध लगाओ, सब आम जनता तक तंबाकू फैल चुकी थी। आपको पता है कि विश्व में सबसे ज़्यादा दो देश हैं जो तंबाकू कंज्यूम करते हैं, एक है चाइना और दूसरा है भारत। ये भारत का तो आपको पता ही होगा, चाइना का शायद आपको आइडिया नहीं हो, बट फर्स्ट नंबर में कंज्यूम करने में चाइना ही है। अच्छा चलिए एक क्वेश्चन यहीं पे करंट अफेयर स्टैटिक्स का पूछते हैं। ऐसा कौन सा राज्य है जो तंबाकू उत्पादन में प्रथम है भारत का? आंध्रा। ठीक है, आंध्र प्रदेश। सभी भक्तों संतों की सामान्य विशेषता क्या थी? इसका तो आंसर आपको देखते ही आ जाना चाहिए। उसके अनुयायियों द्वारा भाषा समझी जाने वाली भाषा में उन्होंने छंदों की रचना की। क्यों हम कबीर को पढ़ते हैं ना, वो उनकी भाषा को हम क्या कहते हैं? खिचड़ी कहते हैं। मागधी, जैसे तुलसीदास ने लिखा, उन्होंने मागधी में लिखा। सारे संतों ने उन्हीं भाषाओं का प्रयोग किया जिन भाषाओं के वहाँ के लोग समझते थे, है ना। अब किसी भी व्यक्ति को अपनी बात पहुंचानी है, जैसे अब मैं एक इंसिडेंट लेती हूँ, मैंने न्यूज़ में देखा था कि नीरज चोपड़ा जी इंटरव्यू दे रहे थे, तो किसी ने कहा कि इंग्लिश में नहीं बोल रहे, हिंदी में बोल रहे हैं। तो ये उनकी लाइन थी कि मेरे देश के लोग, मेरे गांव के लोग जब मेरी भाषा ही नहीं समझ पाएंगे, अच्छी नहीं है, जब वो समझ ही नहीं पाएंगे तो मेरे बोलने का फ़ायदा क्या है। तो ये तो ज्ञानी संत लोग थे, उनको पता था भक्ति संत की हमारी बात आम जनता तक दूसरी भाषाओं में नहीं पहुँच। आपको पता है जैसी आज इंग्लिश की स्थिति है, पहले संस्कृत की यही स्थिति, इसलिए शायद सबको बोला जाता है देववाणी, देवताओं की वाणी, देववाणी संस्कृत। कुलीन लोग ही संस्कृत बोलते थे, बाकी सब लोग लोकल लैंग्वेजेस को बोला करते थे, जैसे वर्तमान में भी बोलते हैं। आप देखिए कुलीन लोग इंग्लिश बोलते हैं, कुलीन लोग फ्रेंच भी सीख रहे हैं, जो दूसरे राज्यों के लोग हैं, छोटे क्षेत्रों के लोग हैं, अपनी रीजनल भाषाओं का खूब प्रयोग करते हैं। आप बिहार में देख लीजिए मैथिली प्रयोग हो रही है, भोजपुरी प्रयोग हो रही है, पूर्वांचल में देख लीजिए, सब जगह उत्तर प्रदेश में देख लीजिए मागधी भाषाओं का प्रयोग होता है। जो जैसा देश है, ब्रज है, ब्रज दिल्ली से पास पड़ता है, ब्रज भाषा का प्रयोग होता है। तो अपनी रीजनल लैंग्वेज में लोग आज भी बात कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में किस मुगल शासक की फतेहाबाद उसके नाम पर एक मस्जिद है? तो इन चारों में कौन है? हुमायूं है। जब उन्होंने शेरशाह को हराया था तो जिस रास्ते से वो गुजर रहे थे फतेहाबाद, तो के नाम पर इस मस्जिद का नाम पड़ा है हुमायूं, ठीक है। फतेह करके लौटे थे तो उसी के नाम पे रख दिया। भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन था सही है? भारत पर पहला मंगोल आक्रमण जलालुद्दीन खिलजी के शासनकाल में हुआ। दूसरा, अलाउद्दीन खिलजी के दौरान एक मंगोल आक्रमण ने दिल्ली तक मार्च किया और शहरों को घेर लिया। तीसरा, मोहम्मद बिन तुगलक ने अस्थाई से अस्थाई रूप से अपने राज्य के उत्तर पश्चिमी हिस्सों को मंगोल के हाथों में खो दिया। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर जरा बताइए, फिर हम आपको अच्छे से एक एक लाइन समझाते हैं, क्योंकि इसमें हम विथ डेटा आपको समझाएंगे तभी आप लोग को समझ में आ पाएगा। अच्छा चलिए बताइए, भारत पर पहला मंगोल आक्रमण कब हुआ था? 1221 में हुआ था, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी का टाइम पीरियड क्या है भाई? इतिहास तो बताना ही पड़ेगा ना आपको। 1296 से 99 का जो दौर था ना, मंगोल आक्रमण दिल्ली के महाशहर में हुआ था, शहर को घेर लिया गया था, ठीक है। मोहम्मद बिन तुगलक।
हाँ, जरा मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में थोड़ी सी बात कर ले। कुछ कुछ लाइन इनके बारे में बोली जाती है। एक सबसे फेमस लाइन, जब इनकी मृत्यु हुई तो किसी ने क्या कहा था कि राजा को प्रजा से और प्रजा को राजा से मुक्ति मिली। क्यों बोला गया था? ऐसा कोई विशेष कारण था? कुछ तो कारण रहा होगा ना। उनकी नीतियां ऐसी थी, जैसे इन्होंने राजधानी दे दौलताबाद शिफ्ट कर दी, लोगों को ले जा रहा है पागल जैसे ढोके इधर से उधर। मतलब ऐसे नहीं बोलना चाहिए, बहुत बड़े लोग हैं, पर फिर भी अब आप सोचिए आज ट्रांसपोर्टेशन इतना मुश्किल है, उस दौर में कितना मुश्किल रहा होगा। दूसरा, इन्होंने क्या किया था आपको पता है ना कि इन्होंने आ, रियल मनी को हटा दिया था, मतलब चांदी सोने के सिक्के को हटा के दूसरे प्रकार के सिक्कों का प्रयोग किया था, जिससे इनका पूरा राजकोष क्या हो गया था, खाली हो गया था। और कहा जाता है कि इन मतलब ये बहुत ज्ञानी थे, बहुत पढ़े लिखे थे, पर इनकी सनक भरी ऐसी, ऐसा मैंने कहीं पढ़ा, ऐसी योजनाओं के चलते इनको ऐसा बोला गया। ठीक है, तो मंगोल के हाथों से भी बाहर चला गया। तो इसका आंसर अब आप लोग बताइए कि कौन सा होगा? केवल दो, कि अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल के दौरान एक मंगोल ने आक्रमण दिल्ली के मार्च पे किया और शहर को घेर लिया था। आगे आपको दो क्वेश्चन मंगोलों से ही मिलेंगे, इसलिए डिटेल में बात बता दी है। क्या है इल्तुतमिश के शा, अच्छा मुझे बगल का भी करना है ना, चलिए एक साथ करते जाते हैं। ब्रिटिश भारत के किस गवर्नर जनरल ने अवध राज्य को एक चेरी जो एक दिन हमारे मुंह में गिर जाएगी रूप में वर्णित किया है? स्टेटमेंट है, इसमें कोई बहुत ज्ञान की बात नहीं है, तो स्टेटमेंट्स आपके लिए हमेशा बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। बहुत सारे स्टेटमेंट्स आपसे पूछे जाते हैं। जैसे एक फेमस स्टेटमेंट है कि संविधान के साथ धोखा किया गया है, तो का नाम आप मुझे बताएंगे क्या है? मूल अधिकारों से संबंधित है ना कि मूल अधिकार संविधान में धोखा के रूप में आया है, तो उसको आप मुझे बताएंगे मैसेज में। अब यहाँ मैं बताती हूँ, लॉर्ड डलहौजी। लॉर्ड डलहौजी के विषय में कोई बहुत स्पेशल बात, मतलब इन्होंने बहुत सारे काम किए, एक जो बहुत स्पेशल है, अरे भाई ट्रांसपोर्टेशन, रेलवे, रेलवे का एस्टैब्लिशमेंट 1815 1853 में इन्होंने ही तो कराया था, अठारह सौ तिरपन, एटीन में। पहली बार मुंबई से लेके थाने तक 34 किलोमीटर रेलवे यात्रा की शुरुआत की। सोचिए आज लगता है ना कि रेलवे यात्रा क्या है, उस समय का दौर सोचिए रेलवे यात्रा क्या चीज़ है, ठीक है। और इन्होंने हमारे ट्रांसपोर्टेशन सुविधा के लिए नहीं बनवाया था, अपना माल लाद के इधर से उधर ले जाना था, इसके लिए बनवाया था, अपनी सुविधा के लिए बनवाया था। अंग्रेजों द्वारा बनाई गई भूव्यवस्था की निम्न प्रणालियों में कौन सी कृषकों के हितों की सुरक्षा अधिक देती है? मद्रास प्रांत की रैयतवाड़ी दिया था इनको। 18वीं शताब्दी में कैप्टन रीड और मुनरो ने इसको किया था और इन्होंने सबसे अच्छी स्थिति इसकी थी। अगर आपसे बात करें हम, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने भूव्यवस्था लागू की थी। कौन सी भूव्यवस्था लागू की थी?
टेन बाई इलेवन का रेशियो था, बहुत खराब हालात थे किसानों का, तो बहुत शोषण हुआ है, मतलब अब क्या ही बोला जाए। स्क्रॉल नहीं हो रहा है। निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? यह इल्तुतमिश के शासनकाल के दौरान था कि चंगेज खान भगौड़े ख्वाजिम राजकुमार का पीछा करते हुए पीछा करते हुए सिंधु पहुंच गया। मोहम्मद बिन तुगलक ने तैमूर मुल्तान पर कब्जा कर लिया और सिंधु को पार कर लिया। तो पहला स्टेटमेंट जरा देखिए कि इल्तुतमिश के शासनकाल में, इल्तुतमिश का टाइम क्या है भाई? इल्तुतमिश सल्तनत काल के लोग हैं, अगर देखा जाए तो एस्टैब्लिशमेंट इन्हीं का है, ठीक है, सल्तनत काल में। तो चंगेज खान ने भगौड़े ख्वाजिम के रूप में पीछा करते हुए सिंधु पहुंच गया। तो भैया जरा ये बताओ ख्वाजिम कौन है यहाँ पर, किसका नाम लिया जा रहा है? जो क्योंकि हमारे यहाँ बिहार में इतिहास तो खूब पूछा ही जाता है, तो जरा उसके विषय में बताएं भाई कि क्या है इसका आंसर। हाँ बिल्कुल सही है, ख्वाजिम राजकुमार का पीछा करते हुए सिंधु तक पहुंच गया, ठीक है, ये ये ऑप्शन आपका एकदम सही है। दूसरा, मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल के दौरान, तो मोहम्मद बिन तुगलक सबसे लंबा कौन सा वंश चला है, सबसे लंबी कौन सी डायनेस्टी चली है? तुगलक वंश चला है ना। तो आपसे कहा जा रहा है कि मोहम्मद बिन तुगलक के शासन के समय तैमूर ने मुल्तान पर कब्जा किया और सिंधु को पार कर लिया, तो ये एकदम गलत है, ठीक। नेक्स्ट है, विजयनगर साम्राज्य के देवराय द्वितीय के शासन काल में वास्को डिगामा केरल तट पे आए। वास्को डिगामा किस सन पे आए थे? 1498 पे आए थे, ठीक है। और जो देवराय द्वितीय हैं उनका कार्यकाल क्या था? उनका कार्यकाल 1420 46 था। क्या ये ऑप्शन भी गलत हो गया? तो आपका कौन सा ऑप्शन सही हुआ? कौन सा ऑप्शन सही हुआ आपका? केवल एक। यह इल्तुतमिश के शासनकाल के दौरान चंगेज खान भगौड़े ख्वाजिम राजकुमार का पीछा करते हुए सिंधु तक पहुंच गए। नेक्स्ट, मध्यकालीन भारत के संदर्भ में आकार के संदर्भ में निम्नलिखित कौन सा आरोही क्रम है? सबसे बड़ा परगना, सरकार, सूबा, यही क्रम चलता है। कुछ इतिहासकारों ने इसके विषय में चर्चा किया है, तो आपका सीधे फैक्चुअल क्वेश्चन है, तो सीधे हमने आपको बता दिया कि परगना, सरकार और सूबा। इस क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं। अच्छा चलिए इधर ही कंटिन्यू कर। निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन आठवीं सदी के संत शंकराचार्य के बारे में सही नहीं?
सही नहीं है। तो ये बात एकदम सही है कि शंकराचार्य ने चार धामों की स्थापना की है। कौन से चार धाम हैं जरा नाम बताइए हमको। और इन्होंने चार धाम क्या, चार मठों की स्थापना की है, तो कौन से चार मठ हैं जरा हमको बताइए। चारों दिशाओं में है। उत्तराखंड ऊपर की ओर जोशी मठ, ठीक है, वेस्ट में द्वारिका गुजरात, साउथ में श्रृंगेरी कर्नाटक, ईस्ट में कौन सी जगह है? पुरी उड़ीसा, जहां रथ यात्रा वर्तमान में चलती है सावन के महीने में। तो बिल्कुल सही है, उन्होंने बौद्ध व जैन धर्म के विस्तार पे रोक लगाई, बिल्कुल। इनका जन्म केरल के कलाड़ी गांव में हुआ था और इन्होंने कहा बत्तीस वर्ष में इनकी मृत्यु हो गई। ये ग्रेट फिलोसफर हैं। इन्होंने अद्वैत अद्वैत मत के बारे में समझाया। इनकी फिलोसफी को अद्वैताचार्य अद्वैत कहते थे, मतलब ये कहते थे कि जो जीव और ईश्वर है या ब्रह्म है वो दोनों एक है, ठीक है। नेक्स्ट, उन्होंने प्रयाग को तीर्थराज नाम दिया। तो पहली बात, एंशिएंट में प्रयाग का नाम इलाहाबाद था, ये तो वर्तमान में योगी जी ने बदला है ना। तो प्रयाग का नाम जब इलाहाबाद था, इलाहाबाद हमने पढ़ा है कि अकबर ने उनका नाम इलाहाबाद रखा था। अकबर का बहुत बड़ा किला भी है इलाहाबाद में, ठीक है। इन्होंने वेदांत का प्रसार किया। तो आपसे पूछा है कौन सा सही नहीं है, तो प्रयागराज का नाम क्या था? इलाहाबाद था, और उसका नाम अकबर ने इलाही के नाम पे इलाहाबाद रखा था, पवित्र भूमि के रूप में उसका नाम रखा था। क्या आपको ऐसी कोई बात जो इन सारी बातों में समझ नहीं आ रही हो? चलिए अब पूछा जा रहा है निम्नलिखित में चार बाहरी आक्रमणों में कौन से कालक्रम दिए हैं? तो अभी हम चंगेज खान की बात किए तो हमने आपको बताया था कि चंगेज खान पहली बार कब उन्होंने आक्रमण किया? ट्वेल्व ट्वेंटी वन। तैमूर लंग के बारे में हमने बात की थर्टीन नाइन्टी एट। नादिर शाह आपके मॉडर्न इंडिया के स्वरूप में आते हैं, इन्होंने कब किया था? कुछ याद आ रहा है? सेवनटीन थर्टी नाइन। और अहमद शाह अब्दाली सेवनटीन फोर्टी एट। तो चलिए क्रम से लगाते हैं। सबसे पहले आपका दूसरा fourth three one, C answer सही होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं इसी क्रम में। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है?
मॉडर्न हिस्ट्री का ही क्वेश्चन है। बक्सर का युद्ध बहुत फ़ेमस युद्ध है और बहुत अच्छे से हम बक्सर और प्लासी के युद्धों के बारे में पढ़ते हैं। तो हमको पता है कि जब सारे जितने भी हमारे चेयरपर्सन थे या क्या कहें इनको, चेयरपर्सन क्या कहें, चलिए गवर्नर कह, गवर्नर ही कह सकते हैं, तो उनके विषय में कि उसके युद्ध के समय कौन से गवर्नर रहे होंगे। बक्सर का युद्ध हेक्टर मुनरो। बक्सर का युद्ध कब हुआ है थोड़ा डिटेल भी जान ली जाए ना। क्या 1764? ठीक है, और हेक्टर मुनरो एकदम सही है। आपसे पूछा गया है कौन सा युद्ध नहीं हुआ है, ठीक, कौन सुमेलित नहीं है। लॉर्ड हेस्टिंग्स। आंग्ल नेपाल युद्ध, जहां तक मुझे इसका डेटा याद आ रहा है 1814 से 1816, 1814 से 1816, ये भी सुमेलित है। लॉर्ड वेलेजली, लॉर्ड वेलेजली पहले बताइए किस लिए फेमस थे? सहायक निधि के लिए फेमस थे। 1799 चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध, इसमें क्या होता है, इस युद्ध में टीपू की मृत्यु हो जाती है, ठीक है, और उनका ये सब लोग हड़प लेते हैं। लॉर्ड कॉर्नवालिस तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध, तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध का जो टाइम पीरियड है पहले वो बताइए, तो फिर हम बताएं कि भाई कौन था उस समय। 1817 से 1819, तो कौन होगा? मिस्टर लॉर्ड हेस्टिंग्स। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस इसका आंसर होगा। यही एक युग्म है जो सुमेलित नहीं है, बाकी तीनों सुमेलित हैं। तो हमने आपको तीन डेटा के साथ आपको तीन डेट्स भी बता दी। चलिए, हम यहाँ बात कर रहे थे तो आपको पता है कि साइमन कमीशन 1927 में आया था, वर्तमान में 1942 की चर्चा हो रही है, तो ये तो अपने आप ही नहीं। अब बात करते हैं कि कौन से घटनाक्रम किससे संबंधित है। भारत छोड़ो प्रस्ताव 8 अगस्त उन्नीस सौ बैतालीस, बयालीस, शिमला सम्मेलन 25 जून 1945, इसे वेवल समझौता भी कहते हैं, ठीक है। ये समझौता कब हुआ था? वेवल के समय हुआ था, हमारे गवर्नर वही थे, और कहाँ हुआ था? शिमला में हुआ था। भूदान आंदोलन 18 अप्रैल 1951, माउंटबेटन योजना। माउंटबेटन योजना क्या है? भारत विभाजन की योजना को कहा गया माउंटबेटन योजना। इसे लिखा भी गया ऑपरेशन मैड हाउस, माउंटबेटन योजना, बहुत सारी चीजें पर टिप्पणी की गई। ये क्या है? 3 जून 1945, 3 जून 1947, ठीक है। तो देख लेते हैं, मतलब आपका है फर्स्ट का 2, ठीक है, बी का 1।
सी का फोर, डी का थ्री। तो कौन सा ऑप्शन आ रहा है भाई? ठीक है, चलिए नेक्स्ट, आत्मीय सभा। ये सारे आपको पता है कि जब भारत आज़ाद हो रहा था उसमें बहुत सारे ऐसे आंदोलन हो रहे थे, बहुत सारे ऐसे रिफॉर्म हो रहे थे, बहुत सारी चीज़ों को लाया जा रहा था। तो उसमें जिन लोगों ने उन ऑर्गेनाइजेशन को फॉर्म किया, बनाया, उनके विषय में बात हो रही है। सीधे बात करते हैं आत्मीय सभा राजा राममोहन राय द्वारा जब बनाई गई। ठीक है, आर्य समाज बचपन से आप सुनते आ रहे हैं, किसके द्वारा बनाया गया है? दयानंद सरस्वती, जहां तक मुझे सन का याद आ रहा है 1875 है, और आत्मीय सभा की 1815, 1815 है। ठीक है, अब बात आती है धर्म सभा राधाकांत देव और भारतीय सुधार संघ केशव चंद्र सेन। आत्मीय सभा राजा राम मोहन राय, धर्म सभा राधाकांत देव, भारतीय सुधार संघ केशव चंद्र सेन और आर्य समाज दयानंद सरस्वती। तो हमने लगाया ए का टू, तो आपके पास दो ऑप्शन हो गए हैं। ऑप्शन देखने का तरीका, बट आपको सारे ही मिलाने पड़ेंगे, उन्होंने वैसा ही बनाया है। ठीक है, धर्म सभा आपका क्या है? बी का थ्री, आर्य समाज डी का वन और सी का फोर। चलो, सुभाष चंद्र बोस के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? इंडियन इंडिपेंडेंट लीग के अध्यक्ष थे, बिल्कुल सही है। इन्होंने नारा दिया जय हिंद, इन्होंने बहुत सारे नारे दिए, जय हिंद दिया, दिल्ली चलो दिया, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये तीनों ही नारे इन्होंने दिए। भारतीय राष्ट्रीय सेना के सर्वोच्च कमांडर थे, तो मतलब क्या ये तो तीनों ही सही है ना भाई, क्योंकि ये तो तीनों ही सही है। आपको पता है कि आईएनए का निर्माण 1943 किया था, सुभाष चंद्र बोस जी ने ही किया था। यहाँ तक आप लोग को समझ में आ रहा है? मुझे लगता है कि थोड़ा सा आप लोग को हेल्प मिल रही होगी इतने डिटेल से, आप एक साथ कई सारे क्वेश्चंस के बारे में पढ़ पा रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1916 के लखनऊ अधिवेशन में नरम दल व गरम दल के नेताओं को एकीकृत करने के लिए किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? <clears throat> एकीकृत करने की बात आ रही है तो पहले बताओ भैया अलगाव कब हुआ है? तो अगर आपको याद हो, सूरत फाड़ जिसे हिंदी में कहते हैं, 1907, रास बिहारी बोस उस समय क्या थे, इसके चेयरपर्सन के रूप में थे कांग्रेस के। और आपको पता है कांग्रेस हर साल बैठक करती थी, कॉन्फ्रेंस करती थी, उसमें एक व्यक्ति उसका चेयरपर्सन या मुख्य रूप में काम करता था, तो उस समय रास बिहारी बोस थे। 1907 में इनका अलगाव हुआ था।
कब हुआ था? 1907 में। तो ये टाइम है 1916 का है। एनी बेसेंट की सहायता से इनको एकीकृत किया गया नरम दल व गरम दल को। तो आपको अगर पूछा जाए कि नरम दल और गरम दल कौन है, बाल पाल लाल आपके गरम दल हैं, और जो उदारवादी या लिबरल लोग हैं नरम दल हैं, उसमें गोखले जी हैं और बहुत सारे फिरोज शाह मेहता जी लोग, ऐसे लोगों के विषय में चर्चा की गई है। ठीक है, और ये कब, इस समय इसका कांग्रेस का चेयरपर्सन कौन था? अंबिका चरण मजूमदार थे। कौन थे? अंबिका चरण मजूमदार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा गांधी के अनुसार संसार में सबसे शक्तिशाली बल निम्नलिखित में से कौन है? वीर की हिंसा, मैं वीर की अहिंसा। मैं भी अक्सर कहती हूँ कि कमजोर आदमी बोल रहा है कि मैं तुम्हें नहीं मारूंगा, तो मैं मैं भी तुम्हें देख के यही अंडर एस्टिमेट करूंगी तुम मुझे क्या मारोगे, मैं ही तुम्हें पीट दूंगी। पर बल तो तब कि मतलब बात, बात तो तब है ना कि जब एक पहलवान कहे कि नहीं मैं इन पर हाथ नहीं उठाना चाहता हूँ जो शक्ति से और बुद्धि से सामर्थ्यवान हो। तो गांधी जी ने इसको एकदम सही माना, किसको? वीर की अहिंसा को। महात्मा, अब अब सोचो ना कि आजकल लोग छोटे छोटे लोग हैं और बोलते हैं कि हमारे भैया पुलिस में हैं, हमारी दीदी पुलिस में है, मतलब आप क्या हैं, आप कुछ नहीं हैं, भैया दीदी के बल पे आप बोल रहे हैं। तो यही उन्होंने कहा है कि जिसके पास शक्ति हो उसको और विनम्र होना चाहिए। ठीक है, तो यही बोल रहे हैं वीर की अहिंसा। महात्मा गांधी के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है? गांधी जी साधनों की पवित्रता में विश्वास रखते थे, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, पूछा है सही नहीं है, बिल्कुल सही है, साध्य और साधन दोनों पवित्र होने चाहिए, गांधी जी बार बार बोलते थे। गांधी जी ने धर्म और राजनीति के बीच संबंध का निकट संबंध माना। वो कहते थे कि धर्मविहीन राजनीति होती ही नहीं है, धर्म के साथ राजनीति होती है। ठीक है, गांधी ने राजनीति को धर्म से पूरी तरह अलग रखने की वकालत की, यही गलत है आपका। मैंने पहले ही एक लाइन बोल दी, गांधी जी ने कहा था कि ये धर्मविहीन राजनीति होती ही नहीं है, इसलिए धर्म धर्म राजनीति साथ साथ चलते हैं। ठीक है, गांधी जी अहिंसा में विश्वास रखते थे, आपको पता है गांधी जी के जीवन के दो ही मूल मंत्र हैं, सत्य और अहिंसा। ठीक है, इधर भी क्वेश्चंस करते चलते हैं। अच्छा चलिए साइंस से हिस्ट्री निपटा देते हैं। आता है 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ करने का मुख्य कारण क्या था? सीधी लाइन है क्रिप्स मिशन की विफलता। इसमें कोई तीन पांच नहीं करेंगे क्योंकि अंग्रेजों के विश्व युद्ध में उलझन 1945 का समय है, लोगों में घोर बेचैनी, ये सब कोई मतलब नहीं है। साइमन कमीशन की रिपोर्ट 1927 में आई थी, तो 1942 में अगर भारत छोड़ो आंदोलन आपको याद हो, 7 अगस्त 1942 ग्वालियर टैंक से शुरू किया गया था। तो उसका मेन रीजन क्या था? क्रिप्स मिशन से बातचीत हो रही थी कि भाई हमारे हिसाब से किया जाए, पर उन्होंने किया, तो फिर गांधी जी ने क्या किया, भारत छोड़ो आंदोलन को अपनाया। और जब आप पढ़ते होंगे स्टैटिक पोर्शन में तो आप देखते हैं कि आंदोलन की इधर आंदोलन की शुरुआत थी, उधर उनका ऑपरेशन चालू हो गया, जितने छोटे के बड़े नेता सबको पकड़ के जेल में डाल दिया गया। ठीक है, निम्न अब आती है आपकी साइंस। इतिहास के जितने पोर्शन थे हमने आपको एक एक करके समझा दिए हैं, क्योंकि इससे ज़्यादा करेंगे तो फिर आप अभी 61 क्वेश्चन है, आपको और भी क्वेश्चंस देखने, फिर आप भी थक जाएंगे। नेक्स्ट आता है आपका अब साइंस का पोर्शन। निम्नलिखित में कौन सी भौतिक राशि है जिसका परिणाम जिसका परिणाम तो है लेकिन दिशा नहीं है? तो हिंदी में दो राशियां, सदिश और अदिश, और इंग्लिश में कहते हैं स्केलर एंड वेक्टर। क्या कहते हैं? Scalar and vector. सदिश वे राशियां हैं जिनमें दिशा और परिमाण दोनों होते हैं। क्या होते हैं? दिशा और परिमाण दोनों होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? सदिश राशियां। तो यहाँ पे पूछा है कौन सी राशि यहाँ पे है भौतिक राशि, परिमाण तो परिणाम लिखा है, परिमाण होगा, दिशा नहीं है। तो पहली बात एक ऐसी राशि है, अदिश राशि है। आपको मैंने बताया ना कि दो राशियां हैं, स्केलर एंड वेक्टर, और आपको हमने बताया कि दो राशियों में क्या चीज है कि जो सदिश राशि है उसमें दिशा और परिमाण दोनों होता है, अदिश राशियों में दिशा होती है, दिशा नहीं होती, सिर्फ परिमाण होता है। इसका एग्जाम्पल है आवेश, क्योंकि विद्युत क्षेत्र विस्थापन या बल आघूर्ण आपकी कैसी राशियां हैं? सदिश राशियां हैं। ठीक है, स्केलर राशियां हैं। निम्नलिखित में कौन से जड़त्व के एग्जाम्पल हैं या उदाहरण हैं? चलती हुई मोटर कार के अचानक रुकने पर उसमें बैठे आगे यात्री झुक जाते हैं। पहली बात जड़त्व का नियम समझते हैं। कड़ी गति का पहला नियम जिसमें काम करता है, कोई व्यक्ति बैठा है और वो अचानक से गाड़ी चल रही है, आपने भी देखा होगा कि आप बैठे हुए हैं कार वार में और गाड़ी रुकी, आप अचानक से आगे की ओर झुक जाते हैं। ठीक है, तो यही कह रहा है कि चलती जड़त्व का नियम कहते हैं। किसका नियम कहते हैं? जड़त्व का नियम कहते हैं कि कोई स्थिर चीज पे अगर बाहर से कोई फोर्स लगता है तो वो अपने आप झुक जाती है, इंटरनल फोर्स की जरूरत नहीं है उसमें। चलती हुई मोटर कार के अचानक रुकने पर उसमें बैठे यात्री आगे की ओर झुक जाते हैं। कंबल को हाथ से पकड़कर डंडे से पीटो तो धूल के कण चढ़ते हैं। कंबल क्या है? स्थिर है, बाहर से फोर्स लग रहा है तो सारी गंदगी उसके नीचे खड़ रही है, ये भी सही है। तीसरा, गोली मारने पर कांच के गोल गोल छिद्र हो जाते हैं, किंतु पत्थर मारने पर कांच टूट जाता है, क्योंकि दो लोग का फोर्स लग, गोली मशीन का फोर्स लग रहा है। तो इसमें क्या होगा? आपको मैंने तीनों ही नियम बता दिए हैं कि भाई कोई बाहर से फोर्स लग रहा है तो इफेक्ट आएगा, तो उपयुक्त सभी।
नेक्स्ट, इसमें इसे एनर्जी कन्वर्जन की बात होती, कौन सी ऊर्जा किसमें परिवर्तित हो रही है, तो चलिए देखते हैं। लाउड स्पीकर कैसा है? लाउड स्पीकर पहले तो ये बताइए कि लाउड स्पीकर है, आप लोग लाउड स्पीकर समझते हैं ना, लाउड स्पीकर क्या होता है? अरे जो खूब आजकल सावन में सब बम भोले बजा के नाच रहे हैं वही है लाउड स्पीकर। तो लाउड स्पीकर विद्युत ऊर्जा से कैसी ऊर्जा? ध्वनि ऊर्जा। आपको पता है परमाणु बम या एटम बम रासायनिक ऊर्जा से नाभिकीय ऊर्जा की ओर, केमिकल एनर्जी से नाभिकीय ऊर्जा की ओर। डायनामो यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा की ओर, डायनामो यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा की ओर। नेक्स्ट है ट्रांसमीटर, एक ही बचा है, विद्युत ऊर्जा से विद्युत चुंबकीय ऊर्जा की। ये आपके कंसेप्ट हैं, तो हम इसमें देख लेते हैं। लाउड स्पीकर ए का थ्री, परमाणु बम से नाभिकीय, रासायनिक से नाभिकीय ऊर्जा, बी का फोर, डायनामो सी का टू। तो कौन सा ऑप्शन आ रहा है? ए का थ्री, बी का फोर, सी का टू और डी का वन। बस इसी तरीके से आपको प्रश्न सॉल्व करते जाना है, बिल्कुल धीमे धीमे आराम से, कभी भी पहली बात घबराना नहीं है, बहुत ईजिली आराम से पेपर को सॉल्व करना है। चलिए, एक व्यक्ति कृत्रिम उपग्रह में भारहीनता का अनुभव करता है क्योंकि पृथ्वी के कारण लगा आकर्षण बल है। सभी स्थानों पर शून्य, जैसे ही बाहर जाते हैं, आपने पढ़ा होगा वेलोसिटी, एस्केप वेलोसिटी पलायन वेग 11.2 है, तो सभी स्थानों पर क्या है? शून्य है। तो जो भी फोर्स लगेगा वो क्या लगेगा? शून्य लगेगा। नेक्स्ट, मिट्टी के तेल पानी के ऊपर क्यों तैरते हैं? डेंसिटी का मामला है, घनत्व का मामला है, उसका घनत्व पानी के घनत्व से अधिक होता है। आपका पहला ही स्टेटमेंट सही है। बचपन में आपने पढ़ा होगा कि अगर समुद्र में हम कील डालते हैं, छोटी सी कील, वो डूब जाती है और बड़ी सी जहाज तैर जाती है। बेस स्ट्रक्चर है और दूसरा क्या है? डेंसिटी है। ठीक है। Next, Aditya L one mission का उद्देश्य क्या है? मंगल की भूवैज्ञानिक भूवैज्ञानिक गतिविधियों का अध्ययन, चंद्रमा की सतह के अध्ययन, पृथ्वी की वायुमंडलीय स्थितियों का अध्ययन या सूर्य की सतह की घटनाओं का अध्ययन। आपको ये तो पता है कि आदित्य मतलब क्या होता है? सूर्य होता है। तो सूर्य की सतह की घटनाओं का अध्ययन इसरो ने इसको लॉन्च किया है और ये पुणे की जो संस्था है आई यू सी ए ए, उसके द्वारा इसको बनाया जा रहा है और सूट सोलर यूनिटी के द्वारा इसको, मतलब सोलर अल्ट्रावायलेट के इमेजिंग टेलीस्कोप, क्या शब्द बोला मैंने?
Suit. Solar ultraviolet imaging telescope के माध्यम को प्रयोग किया जा कर किया जा रहा है और सूर्य की सतह की घटनाओं का अध्ययन किया जा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? हृदय अपश्रव्य आवृत्ति का कंपन करता है, बिल्कुल ठीक है। ध्वनि की गति गैस में द्रव एवं ठोस की तुलना में अधिक होती है, ये बिल्कुल गलत है। क्यों? ध्वनि की गति सबसे ज्यादा किसमें होती है? चलिए आप लोग पहले बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। ध्वनि की गति सबसे ज्यादा किसमें होती है? एल्युमिनियम में होती है सबसे ज्यादा, फिर कांच में होती है, फिर लोहे में होती है। तो गैस तो बहुत बाद में आ रही है। ठीक है, तो ये लाइन अपने आप गलत हो गई कि ध्वनि की गति गैस में द्रव एवं ठोस की तुलना में अधिक होती है, तो ये क्या हो गया? गलत हो गया। मैक संख्या को ध्वनि की गति दर्शाने के लिए प्रयोग करते हैं, बिल्कुल मैक संख्या को ध्वनि की गति मैग्नीट्यूड दर्शाते हैं उससे। पराश्रव्य की आवृत्ति 2000 हर्ट्ज से अधिक है, हाँ बिल्कुल सही है, पराश्रव्य ध्वनि की। तो आप बताओ इसमें कौन सा ऑप्शन होगा? मैंने आपको पूरा डिटेल्ड फॉर्म में एक एक करके बता दिया, मैंने आपको बता दिया दूसरा ऑप्शन गलत है, तो क्या सही होगा? वन थ्री फोर। जब सितार और बांसुरी, सितार को इंग्लिश में सितार ही कहते हैं, बांसुरी को फ्लूट कहते हैं, एक ही स्वर पर बजाया जाता है तो उस पे उत्पन्न ध्वनि का भेद, तो निम्नलिखित में अंतर का कारण तारत्व, प्रबलता, ध्वनि गुणता, दूसरा तारत्व और प्रबलता, तीसरा ध्वनि गुणता। तो आप बताओ ना, साउंड क्वालिटी का ही तो डिफरेंस होगा, क्योंकि एक तार से बज रहा है, दूसरा सांसों से बज रहा है। फूंक मार रहे हो ना आप, तो किसका डिफरेंस होगा? ध्वनि गुणता। हाल ही में चैट जीपीटी का पूर्ण रूप क्या है? बहुत चर्चा का विषय रहा चैट जीपीटी और बहुत अच्छा भी है। आप <coughs> जैसा क्वेश्चन चाहते हो वो आपको फॉर्मेट में आंसर देता है। बहुत अच्छा एआई का इस्तेमाल किया गया है उसमें, और आप लोगों को शायद पता होगा बिकॉज आप सभी सिविल एस्पिरेंट हैं, तो बहुत बच्चे खुश हो रहे थे कि चैट जीपीटी जो है यूपीएससी की परीक्षा को पास नहीं कर पाया। हम लोग उनसे शार्प ब्रेन हैं क्योंकि हम लोग पास कर लेते हैं। ठीक है, इसका फुल फॉर्म है जनरेटिव प्री ट्रेन ट्रांसफर। क्या है full form? Generative pre trained transfer. Last question science group का आपका इस पन्ने का कि निम्नलिखित में कौन सा अफबाऊ सिद्धांत को परिभाषित करता है? तो अफबाऊ का नियम परमाणुओं को कक्षा भरने के लिए प्रयोग किया जाता है। अगर आपने पढ़ा होगा बचपन में तो आपको याद होगा one S two two S two two P six three S two, ये क्या है? ये परमाणु संख्याओं को भरने का, कक्षों को, ऑर्बिट्स को भरने का काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपका पहला ही क्वेश्चन सही हो गया है।
कि परमाणुओं की कक्षाओं को भरने का काम करता है। धीमे धीमे हम लोगों ने सत्तर सेवेंटी क्वेश्चंस की यात्रा को पार कर लिया है। बस कुछ इतने ही क्वेश्चंस आपके और बचे हुए हैं, उस यात्रा को भी हम आराम आराम से पार कर लेंगे। थोड़ा सा एक बार हम बता देते हैं जो नए बच्चे जुड़े होंगे कि आस्था के ऐप से जुड़कर या ऑफलाइन क्लासेस में आप सिक्स नाइन BPSC की प्रीलिम्स टेस्ट परीक्षा को ज्वाइन कर सकते हैं। का कोर्स बहुत ही रीजनेबल प्राइस में है और मुझे, मैं बार बार कह रही हूँ कि मुझे ऐसा लगता है कि सारे बच्चों को test series ज़रूर ज्वाइन करनी चाहिए, चाहे वो प्रीलिम्स हो, चाहे वो मेंस हो, चाहे वो इंटरव्यू हो। सीधे परीक्षा में पेपर आपके सामने आए से बेहतर है कि वो जैसे एक लाइन है ना कि पेपर तुम्हें डराए, इससे अच्छा है कि तुम पेपर को डराओ। इतनी बार तुम पेपर दे चुको कि तुम्हारा जो फोबिया है, जो ह्यूमन एरर है, उनकी संख्या बहुत कम या ना के बराबर हो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। समस्थानिक के रूप में जो असत्य हैं उनको छांटना है। चलिए देखते हैं। टी थर्टी टू मिट्टी के अंदर फास्फोरस का पता लगाने वाला, कोबाल्ट सिक्सटी सॉरी कैंसर कैंसर युक्त ट्यूमर के लिए N A twenty four sodium, anaemia के उपचार में वन थर्टी वन घेंगा के उपचार में, जो ये आपको अधूरा सा दिख रहा है ये आई थर्टी वन है, ठीक है, आयोडीन है। तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि घेंगा के उपचार के लिए आयोडीन का प्रयोग करते हैं। घेंगा को इंग्लिश में ग्वाइटर कहते हैं, जो आपकी थायरसिन, थाय, आप सुनते हैं थायराइड, थायराइड बीमारी, उसमें ग्लैंड फूल जाती है थायराइड, तो गला पूरा लटक जाता है नीचे की ओर। तो यही घेंगा रोग के उपचार में आयोडीन थर्टी वन का, ठीक है। कैंसर के लिए कोबाल्ट सिक्सटी का प्रयोग करते हैं, बिल्कुल सही है। मिट्टी के अंदर फास्फोरस का पता लगाने के लिए बिल्कुल सही है। तो आपका क्या गड़बड़ी हुई, सोडियम ट्वेंटी फोर। देखिए सोडियम ट्वेंटी फोर ना ब्लड से ही रिलेटेड है, पर वो रक्त प्रवाह को देखने के लिए है। जो ब्लड का फ्लो है उसको डिटेक्ट करना है कि रक्त सही से प्रवाह हो रहा है कि नहीं वेन्स में, ठीक है। एनीमिया का मतलब क्या है, खून की कमी हो जाना, और खून की कमी मतलब हीमोग्लोबिन की कमी हो जाना, जो आपके ब्लड का मेन कंटेंट आयरन पार्ट है, ठीक है। नेक्स्ट है कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है, तो विटामिन बी वन थायमिन एकदम सही है। विटामिन बी टू आपको बता दे रहे हैं riboflavin, vitamin B three niacin, तो आपको शायद यही पता चल गया होगा कि विटामिन थ्री सी निएसिन है, मतलब बायोटीन नहीं है। तो बायोटीन क्या है? विटामिन बी एच, जो आजकल बालों के लिए खूब खिलाई जाती है कि भैया खाओ आपके बाल अच्छे रहेंगे, आपकी स्किन अच्छी रहेगी, ठीक है। Vitamin B H. Vitamin B twelve cyanocobalamin एकदम सही है। विटामिन सी एस्कॉर्बिक एसिड वो भी एकदम सही है। अच्छा, इनसे होने वाली बीमारियों के बारे में पता है आपको? विटामिन सी से स्कर्वी रोग होता है, आपको पता है। स्कर्वी रोग दांतों के मसूड़ों से खून आ जाना, गम से ब्लीडिंग होना। Vitamin B twelve cyanocobalamin pernicious anaemia, blood में खून की कमी होना। विटामिन बी टू और बी वन, आपका बी वन के बारे में आपने बहुत सुना होगा कि बी वन की कमी से दो चीज़ें होती हैं। एक तो आपको बॉडी में स्पॉट्स होते हैं और जो बॉडी की जो ड्राइनेस है वो बढ़ जाती है, ठीक है, क्लोसिस भी होता है उसी के कारण। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, अच्छा इधर भी कराते चलते हैं। निम्नलिखित में किस कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया तथा केंद्रक नहीं होता है? देखिए दो तरह की सेल्स होती हैं, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। कौन कौन सी होती है? प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक। जो प्रोकैरियोटिक है, मैं बच्चों को याद करने का तरीका सिखाती हूँ जब बायो पढ़ाती हूँ कि प्रोकैरियोटिक का पी पकड़ लो, प्री का मतलब प्रिमिटिव पुराना, और यूकैरियोटिक को एडवांस से देख लो नया। तो सबसे पुराना क्या है? बैक्टीरिया है। तो किसमें नहीं पाया जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया? बैक्टीरिया में न्यूक्लियस और माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता, मीजोसोम्स पाए जाते हैं, थोड़ा बहुत जो काम करते हैं माइटोकॉन्ड्रिया जैसे, ठीक है। यूकैरियोट्स में आपके डेवलप सेल, प्लांट, पौधे, हम लोग सब लोगों के अंदर पाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन सिंथेसिस में सबसे अधिक प्रभावी भूमिका कौन निभाता है? अंतःप्रद्रव्य जालिका, endoplasmic reticulum and ribosome. Ribosome को कहते ही प्रोटीन फैक्ट्री है, उसको जाना ही इसी नाम से जाना जाता है। जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है बेटा वो दो तरह की होती है, एक होती है स्मूथ सरफेस और दूसरी होती है rough surface. S E R and R E R. Smooth surface endoplasmic reticulum और rough rough endoplasmic reticulum. Rough जो ऐसे स्ट्रक्चर होता है ना, ऐसे ऐसे बिंदी बिंदी के रूप में जो पाई जाती है, एक्चुअली ये क्या है? ये राइबोसोम है। राइबोसोम के प्रेजेंट होने पे इसे कहते हैं रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। छोटे छोटे दाने हो जाएंगे बॉडी के ऊपर तो बोलते नहीं रफ हो गई है, तो जब उसके ऊपर राइबोसोम थोड़ा थोड़ा पाया जा रहा है तो वो रफ है, और एब्सेंट है तो वो क्या कह रहा है? स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पड़ा हुआ है। तो जब एंड दोनों में ही राइबोसोम पाया जा रहा है और राइबोसोम क्या है? प्रोटीन फैक्ट्री है, तो इसका आंसर क्या होगा? 82 का ए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि कौन सा जोड़ा असत्य है? हम बचपन से इस क्वेश्चन को पढ़ रहे हैं कि कुनैन सिनकोना की छाल से प्राप्त होता है, एकदम सही।
फिर हम पढ़ रहे हैं कि कैफीन कॉफी के बीजों से प्राप्त होता है, हम खूब भर भर के कॉफी पीते हैं कैफीन के लिए। नेक्स्ट है हींग फेरुला के पौधों की तनों से प्राप्त होता है। देखिए हींग ना फेरुला पौधे से ही प्राप्त होता है, बस तनों की जगह क्या हो जाएगा, जड़। तो यही आपका असत्य है। पाया फेरुला के पौधे से ही जाएगा पर जड़ से नहीं, जड़ से पाया जाएगा ना कि तने से। इंग्लिश में कहते हैं रूट। रबर हीबिया के पौधों के प्राप्त लेटेक्स, आपको पता है कि रबर की प्राप्ति लेटेक्स से होती है, हेविया उस प्लांट का नाम है, हेविया इलास्टिका। अब नेक्स्ट आता है आपका कि सेब का लाल रंग एंथोसाइनिन से प्राप्त होता है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट टमाटर का लाइकोपीन से प्राप्त होता है, बिल्कुल सही है। गाजर का रंग कैरेट से कैरोटीन, बिल्कुल सही है। हल्दी का पीला रंग नहीं, जैंथोफिल से नहीं प्राप्त होता। जैंथोफिल एक पिगमेंट है, एल्गी का पिगमेंट है, ना कि प्लांट का पिगमेंट है। कुरक्यूमिन, क्या नाम है इस पिगमेंट का? कुरक्यूमिन। तो इसमें से कौन सा जोड़ा असत्य है? हल्दी का रंग असत्य है, जैंथोफिल एल्गी का पिगमेंट है, ना कि हल्दी का पिगमेंट है, क्यूरक्यूमिन। अब यहाँ पे नीला थोता copper sulphate C U S O four, जोड़े मिलाना है, कौन किससे है? Epsom salt M G S O four, magnesium sulphate, baking soda sodium bicarbonate, caustic soda N A O H. Chemical formula है, सब बता दिया आपको, नाम भी बता दिया, तो इजी रहेगा। नीला थोता copper sulphate C S O four, Epsom M G S O four, baking soda N H C O three, sodium bicarbonate, caustic soda N A O H. मुझे लग रहा है यहाँ तक आपकी चीजें काफी क्लियर हो गई होंगी, यहाँ तक आप लोग को समझ, अच्छा सॉरी मैं उधर से कर देती हूँ तो फिर मिस हो जाता है। कठोर जल में आपको पता है कि जो जलों में अशुद्धियां पाई जाती हैं उनका डिवाइडेशन दो प्रकार का होता है, एक कठोर जल होता है और एक नर्म जल होता है, सॉफ्ट वाटर या हार्ड वाटर होता है। जिसकी अशुद्धियां पानी को उबालने से चली जाएं उनको नर्म जल या सॉफ्ट वाटर कहते हैं, पर जिस पानी की अशुद्धियां उबालने से ना जाएं उसे हार्ड वाटर कहते हैं। इसका सीधा आंसर है कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन के सल्फेट्स पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन के सल्फेट पाए जाते हैं। हार्ड वाटर का सोर्स वही है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ठंडे देशों में सर्दियों में सरोवर जल में जम जाता है और सतह का तापमान नीचे बना रहता है फोर डिग्री सेंटीग्रेड। इसीलिए आपने पिक्चरों में, मूवियों में देखा होगा कि ऊपर बर्फ जमी रहती है और नीचे मछलियाँ जिंदा रहती हैं, क्योंकि पानी ऊपर का जमता है, नीचे थोड़ा सा गर्म बना रहता है। गलन की गुप्त उष्मा को जीवित रहती, पानी अपनी तासीर होती है। आप देखो ना, अपने पर्सनल लाइफ में देखो, आप बहुत बारिश में भीग जाते हो, पानी का तो ठंडा होना चाहिए, पानी ठंडा मानते हैं हम लोग, और देखो कुछ देर बाद आपके हाथ पैरों पर जलन शुरू होती है, तासीर गर्म होती है उसकी। तो इसीलिए जो पानी नीचे के अंदर जमा रहता, लिक्विड फॉर्म में रहता है, सॉलिड फॉर्म में नहीं कन्वर्ट होता है, इसीलिए वहाँ पे आप देखते हो कि मछली वगैरह जिंदा रहती है, उसका टेम्परेचर है फोर डिग्री सेंटीग्रेड। साधारण नमक का फॉर्मूला बचपन से पढ़ रहे हो, क्या है? एन ए सी एल। तो ये क्या है? सोडियम क्लोराइड। ठीक है। निम्नलिखित में कौन सा गुणधर्म आवर्त सारणी में बाएं से दाएं की ओर जाने पर घटता है? बाएं से दाएं जाने पर घटता है और ऊपर से नीचे जाने पर बढ़ता है। तो आप लोगों ने बहुत पीरियोडिक टेबल पढ़ी होगी, आवर्त सारणी पढ़ी होगी, तो उसमें आपने एक हम लोग फॉर्मूला याद करते थे, हलीना ने की रब से फरियाद, ये फॉर्मूला बनाते थे ना हम लोग, ठीक है, ऐसे हम लोग बनाते थे ना पूरा। और हम लोग देखते थे कि अगर ऊपर से नीचे जा रहे हैं तो क्या होगा, बढ़ेगा, परमाणु की त्रिज्या, रेडियस ऑफ एटम इंक्रीज करेगी। भीड़ को तितर बितर करने में पुलिस द्वारा इस्तेमाल करने वाली अश्रु गैस है। एक बार हॉस्टल के चक्कर में हम भी गए थे, पिटे नहीं थे पर हाँ थोड़ा अश्रु गैस का इफेक्ट था। तो क्लोरीन, क्लोरीन एक ऐसी गैस है जो आंखों में भी लगती है, ठीक है। अमोनिया ऐसी गैस है जो नाकों में चुभती है और जब आप वॉशरूम के बाहर से गुजरते हो ना, जो स्मेल आती है, ये वही है। कार्बन डाइऑक्साइड आपको पता है कि जीवन के लिए आवश्यक है और खतरनाक भी है, पर्यावरण में है तो ज़्यादा खतरनाक है, पर जीवन के लिए सी ओ टू का होना आवश्यक है। एच टू एस आपकी इंपॉर्टेंट गैस नहीं है, बट हाँ उसका प्रभाव आपके जीवन में बहुत है। आपको ये चीज़ पता है कि ये सारी कैसी गैसों पे आती है, हानिकारक गैसों में आता है, ठीक है। अच्छा, अब आता है किस भारतीय संस्था ने प्रोजेक्ट प्राण के नाम से एक गहन देखभाल इकाई के ग्रेट वेंटिलेटर को बनाया? तो भैया भारतीय विज्ञान संस्थान से बड़ा क्या होगा? आप लोगों के लिए मैं आंसर टिक कर दे रही हूँ, जिसका छूट गया हो वो अपना कर सकता है, ठीक है।
तो भारतीय विज्ञान संस्थान से बड़ा क्या है ये? आईआईएससी कहाँ पर है ये? बैंगलोर। ठीक है, जब यूनिवर्सिटीज़ की रैंकिंग आती है वो ऑलवेज टॉप पे होता है इंडिया की ओर से, कभी भी वो सेकंड पोजीशन पे नहीं जाता है। ठीक है, यूनिवर्सिटीज़ में उसकी रैंकिंग हमेशा फर्स्ट होती है। अब आता है आपका पादप कोशिका और जंतु कोशिका किस प्रकार से भिन्न है। सबसे पहला अंतर सेल वॉल का है। जो प्लांट होते हैं ना उनमें सेल वॉल प्रेजेंट होती है और वो काइटिन की बनी होती है और एनिमल्स में नहीं होती। दूसरा अंतर क्या होता है, प्लांट में प्लास्टिड पाया जाता है। क्या पाया जाता है? प्लास्टिड। अरे जिसके कारण पौधों के रंग हरे आते हैं, तो वो तभी तो अपना भोजन बना पाते हैं प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस के माध्यम से। तीसरा, जितने भी प्लांट हैं उनके जो वैक्यूल्स होते हैं, रिक्तिकाएं होती हैं, वो क्या होती हैं? बड़ी होती हैं। ठीक है, और उनके सेंट्रियोल, उनमें सेंट्रियोल सेल भी प्रेजेंट होते हैं। क्या प्रेजेंट होते हैं? सेंट्रियोल सेल प्रेजेंट होते हैं। सेंट्रियोल सेल का इंपॉर्टेंस क्या है? सेल डिवीजन करना उनका इंपॉर्टेंट है। अभी आगे क्वेश्चन आएगा तो आपको बताएंगे कि सेल डिवीजन दो प्रकार का होता है, एक होता है माइटोटिक, दूसरा होता है मियोटिक। समसूत्री विभाजन और अर्धसूत्री विभाजन, ठीक है, जिसके द्वारा सेलों का निर्माण होता है। गाय और भैंस में दूध उतारने के लिए किस हार्मोन का इंजेक्शन लगाया जाता है? बचपन से देख रहे हैं, ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन ऐसा हार्मोन है जो मिल्क प्रोडक्शन वाले एनिमल्स हों, महिलाएं हों, दोनों में होता है। कहते हैं कि जो बच्चों के लिए अपना प्रेम है ना, ये हार्मोन बहुत बड़ा रोल निभाता है मिल्क प्रोडक्शन में, इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पादप डाई मेहंदी निम्नलिखित में से किसके साथ प्रक्रिया के कारण त्वचा और बालों को नारंगी रंग प्रदान करती है? Protein and amino acid. आपको पता है बेसिक एलिमेंट्स में हम पढ़ते हैं vitamin, carbohydrate, protein, amino acid. Proteins तीन तरह की होती हैं, जैसे सिंपल प्रोटीन होती है, सरल प्रोटीन होती है जो एक प्रकार की प्रोटीन से बना होता है। दूसरी होती है कॉम्प्लेक्स प्रोटीन या कंपाउंड प्रोटीन, दो प्रकार के प्रोटीनों से का निर्माण होता है। थर्ड होती है डेराइव्ड, कि किसी प्रोटीन के फॉर्म से उस प्रोटीन का निर्माण किया जाए। ठीक है, अब बात होती है अमीनो एसिड्स की। बॉडी में टोटल ट्वेंटी टाइप्स के अमीनो एसिड होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? बीस प्रकार के, जिसमें दस एसेंशियल होते हैं, आवश्यक होते हैं, और दस नॉन एसेंशियल होते हैं। कभी आपने ऐसे देखा होगा ल्यूसीन, ग्लाइसिन, मेथनोइन, ये जो है ना, ये आपके क्या हैं? अमीनो एसिड्स हैं। ठीक है, और प्रोटीन के टूटने से क्या बनता है? अमीनो एसिड बनता है। ठीक है, इसलिए बोलते हैं कि ठीक से प्रोटीन ग्रहण कीजिए, आपकी आपकी बॉडी के दसों एसेंशियल और non essential amino acid balance रहें। बहुत ऐसी छोटी छोटी बीमारियां हैं जो अमीनो एसिड्स आपको क्रिएट कर देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन।
पादप सूर्य के प्रकाश से प्राप्त ऊर्जा को कार्बोहाइड्रेट के रूप में परिवर्तित करता है, बिल्कुल ग्लाइकोजन के रूप में रखता है। आपको पता है ना ये चीज़ की फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं भाई? लाइट, सूर्य का प्रकाश, हरा पौधा जिसमें क्लोरोफिल प्रेजेंट हो, पानी, ठीक है, पादपों में पर्णहरित होना चाहिए, वही क्लोरोफिल होना चाहिए, बिल्कुल सही है। पादप कोशिकाओं में कोशिका भित्ति नहीं होती, कैसी बात कर रहे हैं? अभी मैंने बताया है कि भैया सेल वॉल होती है, तो कौन सा सही हुआ? एक और दो। एक क्वेश्चन इधर रह गया था। बैटरी में निम्नलिखित में से किस एक एसिड का प्रयोग किया जाता है? Sulphuric acid, S two S O four इसका फॉर्म। यहाँ तक जितनी चीजें आपको बताई होंगी समझ में आ रही होंगी, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आहार नली में, एक सेकेंड पानी पी लिया जाए, प्यास लग गई बोलते बोलते। आहार नली में अंगों द्वारा स्रावित, अंगों द्वारा स्रावित कौन सा रस वसा के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? मैं अक्सर जब क्लास में पढ़ाती हूँ तो मैं बताती हूँ कि फैट को हटाने के लिए फैट इमल्सिफिकेशन का काम कौन करता है? बाइल जूस करता है। बाइल जूस कहाँ से सिक्रीट होता है? गॉल ब्लैडर से सिक्रीट होता है। बाइल जूस का सिक्रीशन कहाँ से होता है? गॉल ब्लैडर से होता है। बट सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसका स्टोरेज लीवर करता है। सिक्रीट कौन कर रहा है? गॉल ब्लैडर कर रहा है, ठीक है। स्टोरेज कौन कर रहा है? लीवर कर, ठीक है। तो बाइल जूस और पैंक्रियाटिक जूस। अर्धसूत्री विभाजन, अभी मैंने आपको माइटोटिक मियोटिक का नाम लिया था, बताया था कि सेल डिवीजन का प्रकार है, मियोसिस एंड माइटोसिस भी कहते हैं। चार फेज होते हैं इसमें। पहला फेज होता है प्रोफेज। पहला फेज क्या होता है? प्रोफेज। जो अर्धसूत्री विभाजन या मियोसिस है का पहला प्रोफेज बहुत बड़ा होता है, उसमें अंदर पांच चरण होते हैं, क्योंकि अर्धसूत्री की बात हो रही है। किस चरण में अर्धसूत्री विभाजन? जाइगोटीन में होता है। किस में होता है? जाइगोटीन, लेप्टोटीन, पैक्टीन, जाइप्टोटीन, ये पांच प्रोसेस होती है। तो जाइगोटीन एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें मियोसिस का चरण स्टार्ट हो जाता है। तो प्रोफेज, मेटाफेज, ये इसका बेटा सब फेज है, फिर एनाफेज, टीलोफेज। टीलोफेज फाइनल फेज होता है जहां पे सेल का फॉर्मेशन हो जाता है। जो आपकी मियोसिस है उसकी जो प्रोफेज है वो बहुत बड़ी होती है, उसके अंदर पांच स्टेप होते हैं, बट जो माइटोसिस होती है उसमें सीधे प्रोफेज आता है, उसमें इतना लंबा प्रोसीजर नहीं आता है। जाइगोटीन, लिप्टोटीन, पैक्टिन ये सब इसके प्रोसीजर है, ना कि आ, इसके। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? यहाँ हम टिक लगा देते हैं वरना भूल जाएंगे। भारतीय संविधान का अनुच्छेद बत्तीस प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत के विरुद्ध आपको संवैधानिक उपचार प्रदान करता है, सही है या गलत? अब क्योंकि पॉलिटी बहुत हार्ड नहीं होता है तो कुछ क्वेश्चन का आंसर तो भाई आप लोग को भी देना पड़ेगा, तो बताइए। नहीं करता भाई, प्राकृतिक न्याय की बात कहाँ होती? तीन तरह की न्याय की बात होती है हमारे हमारे जब संविधान की प्रस्तावना की बात होती तो कितने प्रकार की न्याय की बात होती है? तीन प्रकार की न्याय की बात होती है ना। कौन कौन सा? राजनैतिक, आर्थिक और सामाजिक। कौन से तीन न्याय? सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। ठीक है, भारतीय संविधान में प्राकृतिक न्याय का उल्लेख किया गया है तो पहले ही बता दिया हमने तीन, तो ये क्या है? असत्य है। प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत के अनुसार उचित सुनवाई के लिए बिना किसी व्यक्ति को दंडित नहीं किया, आर्टिकल। जब तक सुनवाई नहीं करोगे किसी को दंडित कर दोगे तो आप बताओ इसका आंसर क्या होगा? कौन सा असत्य है? हमने आपको बता दिया है, बताओ भाई आप लोग क्या होगा इसका? केवल दो। ठीक है, जब कहा जाता है, अच्छा एक सेकंड इधर चले आते हैं। यदि राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति का पद खाली हो तो भारत के राष्ट्रपति के पद को कौन देखता है? फैक्ट है, भारत का मुख्य न्यायाधीश देखता है। अगर वो भी ना हो तो जैसे कोई कॉलेजियम होती है उसका कोई चेयरपर्सन देखता है। ठीक है, भारत का संविधान का एक संघीय लक्षण एकल नागरिकता। कौन सा ऐसा देश है जो एकल नागरिकता को अपनाता है? भैया भारत और ब्रिटेन दोनों अपनाते हैं। अमेरिका, अमेरिका के यहाँ दो मामला है, एक स्टेट की नागरिकता और एक सेंट्रल की नागरिकता। ठीक है, वित्त आयोग आर्टिकल 280, ठीक है, पिछड़ा वर्ग आयोग आर्टिकल 340, चुनाव आयोग आर्टिकल 324, राजभाषा आयोग आर्टिकल 344। क्या मैंने कुछ गलत कर दिया? आपके ऑप्शन सही दिए हैं, दिए हैं, दिए हैं भाई, मैंने गलत नहीं किया। ठीक है, ये फैक्ट है आपका सीधे।
जब तक कहा जाता है कि मूल अधिकार असीमित नहीं, तब हमारा अर्थ क्या है? एकदम एक लाइन पे इसमें कभी डाउट मत रखिएगा, युक्ति युक्त निर्बंधन के साथ है। कभी भी कोई चीज असीमित शक्ति के रूप में नहीं आती है, तो आपका पहला ही ऑप्शन सही हो गया। सरकार संविधान संशोधन करके निरस्त या संशोधित नहीं कह सकता, कह सकता है। आपका आर्टिकल जो ऐसा, अच्छा ऐसा कौन सा संविधान संशोधन जिसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, आर्टिकल 42 के बारे में आपने सुना है, उसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, नागरिकों और गैर नागरिकों के लिए तो मूल अधिकार सभी के लिए है, बस असीमित नहीं है। नेक्स्ट, जब हम कहते हैं कि हमने कोई विधि उल्लंघन की सीमा तक शून्य, सॉरी, जब हम कहते हैं कि कोई विधि उल्लंघन की सीमा तक शून्य होगी, तब हमारा आशय इस संदर्भ में कथन सत्य है। यदि अधिनियम का कोई मूल भाग अधिकारों का उल्लंघन करता है तो वह भाग अवैध होगा। सबसे पहले बताओ कि ऐसा कौन सा केस है जो बहुत इंपॉर्टेंट रोल अपनाता है इसमें मूल अधिकारों से संबंधित में? मिनर्वा मिल्स का नाम नहीं सुना, केशवानंद भारती का नाम नहीं सुना आप लोगों ने, ठीक है। कह रहा है कि यदि अधिनियम कोई भाग मूल अधिकारों का उल्लंघन करता है तो भाग अवैध घोषित करेगा, बिल्कुल सही। यदि अधिनियम का कोई भाग मूल अधिकारों का उल्लंघन करता है संपूर्ण अधिनियम घोषित करेगा, सही, बिल्कुल सही है दोनों आपके। यदि अधिनियम के उल्लंघन वाला भाग शेष वैध भाग में इस प्रकार जुड़ा हो कि अवैध भाग पृथक होने पर अधिनियम का मूल उद्देश्य विफल हो जाएगा तो संपूर्ण अधिनियम अवैध घोषित होगा, गलत। आपको बार बार एक लाइन बोली जाती है जब पढ़ाते हैं कि संविधान में परिवर्तन तो हो सकता है, उसकी भाषा में परिवर्तन हो सकता है, पर मूल ढांचा परिवर्तित किया जा सकता है। जो भी संशोधन होंगे उसमें मूल ढांचा परिवर्तित नहीं होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा भारत की निर्वाचन प्रणाली का सर्वोत्तम वर्णन है? हमारे यहाँ सर्वाधिक मत से जीतने वाला व्यक्ति प्रणाली में आता है, इसे फर्स्ट पास्ट वाला बोलते हैं हम लोग। फर्स्ट पास्ट हमारे यहाँ अपनाया जाता है। मान लीजिए, तो मैं समझाती हूँ थोड़ा, सौ परसेंट लोग हैं और अगर आप दस परसेंट वोट सबसे ज़्यादा वोट पा गए ना तो आप जीत जाएंगे। अगर आपने दस परसेंट लोगों ने वोटिंग की और अगर आप सात परसेंट वोट पा गए तो भी आप जीत जाएंगे, तीन परसेंट वाला हार जाएगा या सेकंड आएगा। पूरे वोट का आधा या कुछ ऐसे कि कैसा होता है कि कट ऑफ लिस्ट रखी जाती है कि इतने नंबर आने चाहिए, वैसा मामला नहीं है कि इतने इतना आपके पास वोट होना चाहिए, जिसका जितना ज़्यादा हो जाएगा पहले ग्रुप में वो जीत जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा केंद्रीय मंत्रिमंडल का सदस्य का विवरण नहीं है? संसद का भाग है भैया, स्पेशल सारे विशेष नेता होते हैं, संसद के प्रति उत्तरदायी हैं। हम लोग पढ़ते हैं आर्टिकल 75 में कि लोकसभा किसके प्रति उत्तरदायी है?
के प्रति उत्तरदायी है। यह उस समय तक सत्ता में रहता है जब तक उसे संसद में विश्वास प्राप्त हो। ठीक है, संसद के बाहर किसी व्यक्ति को कभी भी मंत्रिमंडल का सदस्य नियुक्त नहीं किया जा सकता है, सही नहीं है। क्या कभी ऐसा होता है कि संसद के बाहर के व्यक्ति को कभी नहीं नियुक्त कर सकते? कर सकते हैं, छह महीने के अंदर आपको मंत्रिमंडल सदस्यता को ले लेना चाहिए होता है। ठीक है, निम्नलिखित में से विधान परिषद सदस्य बनने के लिए सत्य है, भारत का नागरिक हो, ठीक है, कम से कम उम्र 25 वर्ष हो, बस यही गलत। पहली ही लाइन पे असत्य आ गया। आपको पता है विधान परिषद और राज्यसभा में इलेक्शन लड़ने के लिए एज होनी चाहिए थर्टी, लोकसभा और विधानसभा के लिए एज होनी चाहिए ट्वेंटी फाइव और प्रेसिडेंट के इलेक्शन के लिए एज होना चाहिए थर्टी फाइव और अगर ग्राम पंचायत का इलेक्शन आप लड़ते हैं तो एज होना चाहिए ट्वेंटी वन। ठीक है, नेक्स्ट संविधान सं, अच्छा इधर देख लेते हैं पूरा। अब पहला ही देख लिया था इसलिए आगे नहीं बढ़े कि उसका नाम राज्य सूची में होना चाहिए, मतदाता सूची में बिल्कुल होना चाहिए वोटर लिस्ट में। वह भारत राज्य सरकार किसी लाभ का पद धारण नहीं किए हुए हो। लोग बात करते हैं चाहे जिसका भी चुनाव हो रहा हो, राज्यसभा, विधानसभा, लोक राज्यसभा को छोड़ दीजिए, लोकसभा, विधानसभा, विधान परिषद। तो यहाँ पे है कि राज्य सरकार या भारत सरकार में लाभ का पद धारण नहीं होना चाहिए। आपको पता है लोग नौकरी छोड़ के करते हैं, फिर जब इलेक्शन लड़ते हैं तो वह पागल व दिवालिया ना हो। अभी पागल दिवालिया को देश की सत्ता थोड़ी दे दी जाएगी, वो भी ना हो। अब आता है संशोधन के संदर्भ में कौन सा सत्य है, तो यहाँ भी पहला ही असत्य हो गया क्योंकि हमें पता है एक सौ एकवा क्या है, जीएसटी है। क्या है? जीएसटी है। एक सौ दोवा पिछड़े तबकों के लिए वन हंड्रेड टू पिछड़े तबकों के लिए ओबीसी के लिए बनाया गया है आयोग, 338 का बी में रखा गया है। 103 ईडब्ल्यूएस का आरक्षण, 104 एससी एसटी का आरक्षण। ठीक है, तो कौन सा गलत हुआ आपका? 101। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा कथन राष्ट्रीय विकास परिषद से संबंधित नहीं? इसके अंतर्गत सभी राज्यों के मुख्यमंत्री इसके चेयरपर्सन होते हैं। ठीक है, इसका निर्माण 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को हुआ। यह एक गैर संवैधानिक निकाय है। ठीक है, यह एक वैधानिक निकाय है? नहीं, वैधानिक निकाय या स्टैचुरी बॉडी का मतलब होता है कि पार्लियामेंट्री पास करके बनाया जाता है। सॉरी, ये भी सही होना चाहिए, पार्लियामेंट्री सिस्टम से बना है, बट जो गलत है वो ये होगा, प्रत्येक वर्ष में कम से कम दो बार इसकी बैठक होनी चाहिए, तीन बार होनी चाहिए। सब जगह हम दो बार पढ़ते हैं, सिर्फ एनडीसी ऐसा है जहां बैठक तीन बार होनी चाहिए। नेक्स्ट।
कालक्रम में लगाना है, मतलब हमको सीधे फैक्ट पता होगा तभी इस क्वेश्चन को कर पाएंगे। तो सामुदायिक विकास कार्यक्रम 1952। पंचायती राज कब लॉन्च हुआ था इंडिया में? सेकेंड अक्टूबर 1959, सेकेंड अक्टूबर 1959, नागौर राजस्थान। दूसरा एकीकृत या इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम 1979 से 1980। ग्राम पंचायतों में सीटों का आरक्षण 1993। कौन सा अमेंडमेंट है ये? ग्राम पंचायत 73, नगर पालिका 74 अमेंडमेंट। तो बस अब लगा लीजिए, फोर्थ नंबर सबसे पहले होगा, फिर वन होगा, फिर होगा आपका थ्री और फिर होगा टू। तो आपका इसमें सीरीज गलत दिया है अगर कोई मैच नहीं कर रहा है, क्योंकि जो मैंने बताया है वो एकदम सही है, उस पर डाउट मत रखिए। कभी कभी हो जाता है तो प्रिंटिंग में गलती हो जाती है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान कनाडा से लिया गया है? नहीं, कनाडा द्वारा भारतीय संविधान द्वारा अपनाया नहीं गया है। अच्छा, कनाडा से क्या क्या लिया गया है? सशक्त केंद्र, संघीय व्यवस्था कनाडा से ली गई है, बिल्कुल सही है। केंद्र द्वारा राज्यों के राज्यपाल की नियुक्ति बिल्कुल सही है। उच्चतम न्यायालयों का परामर्शी निर्णयन, ये भी एकदम सही है। तो राज्यसभा के जो सब राज्यसभा के सदस्य नॉमिनेटेड किए जाते हैं, नामांकन किया जाता है, ये कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड से। आयरलैंड से एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज ली गई है और बहुत बार पूछी जाती है, डीपीएसपी, नीति निदेशक तत्व। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रायद्वीप भारत की तटीय सीमा, अगर टोटल पूछता है तटीय सीमा सेवन फाइव वन सिक्स, क्या बता रहे हैं? सेवन फाइव वन सिक्स। अगर पूछता है मुख्य भूमि तो इकसठ सौ किलोमीटर माइनस कर दिया जाता है उसको। ठीक है, सेवन फाइव वन सिक्स। निम्नलिखित में कौन सा कथन असत्य है? कार्डमम पहाड़ियां या इलायची की पहाड़ियां हमको पता है, केरल तमिलनाडु के तट में है, दक्षिण पर्वत श्रेणी में है, सही है। मांडव पहाड़ियां महाराष्ट्र में है, क्या सही है? मांडव पहाड़ियां कहाँ है? गुजरात में है। मांडव पहाड़ियां कहाँ है? गुजरात में। तो बस कथन असत्य कौन सा है? मांडव पहाड़ियां गुजरात में है। अजंता की श्रेणियां कहाँ है? महाराष्ट्र में है। ठीक है, अजंता एलोरा गुफाएं पढ़ते हैं आप। करजात पहाड़ियां कहाँ है? उड़ीसा में है। निम्नलिखित में से किसका विकल्प सुमेलित नहीं है? रोहतांग दर्रा हिमाचल में है, एकदम सही। बोमडिला अरुणाचल प्रदेश में है, एकदम सही। दिफू घर, दिफू कहाँ है? मिजोरम में है। कहाँ है? मिजोरम में।
बस यही आपका गलत आंसर है, दिफू मिजोरम, ठीक है। मांडव गुजरात 7516, राज्यसभा आयरलैंड। इधर आ जाते हैं। आठ डिग्री चैनल से अलग होता है। दक्षिणी अंडमान और लघु अंडमान के मध्य कहलाता है डुंकन पास। कौन सा पास? डुंकन पास, ठीक है। अंडमान और निकोबार के मध्य टेन डिग्री चैनल, कौन सा चैनल है? Ten degree channel. लक्षद्वीप और मिनिकाय नाइन डिग्री चैनल, मालदीव और मिनिकाय आठ डिग्री चैनल। मैंने एक छोटा सा फॉर्मूला बनाया है, अगर आपको याद करना हो तो आप याद कर सकते हैं। एट एम एम, ठीक है, क्या बता रही हूँ मैं आपको? Eight M M, nine M L, ten A N, ठीक है, जैसे दस पी ए एम होता है ना, तो टेन ए एन, ठीक है। डुंकन पास अपना किसी तरह याद कर लीजिएगा, क्योंकि मुझे याद है इतने सालों से पढ़ते पढ़ते, तो मैंने आपको बता दिया फॉर्मूला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा सुमेलित नहीं है? सैडल पीक उत्तरी अंडमान में है, एकदम सही। माउंट डेनावली मध्य अंडमान में है, बिल्कुल सही। माउंट थुलियर ये कहाँ है? ये निकोबार में है, ना कि दक्षिणी अंडमान में। कहाँ है? निकोबार में है, तो ये आपका सुमेलित नहीं है। माउंट हेरियत दक्षिण अंडमान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरित क्रांति जो आपका ग्रीन रेवोल्यूशन है वो राइस और वीट के प्रोडक्शन से है, गेहूं और चावल के प्रोडक्शन से है। 1966 से 67 के दौर में आया। कब आया? सड़सठ, 1966 से 67 के दौर में आया। पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा में सबसे ज्यादा प्रभाव रहा। पंजाब नदियों का भाई राज्य है, पांच नदियां इसलिए पंजाब कहते हैं। नहरों के द्वारा हरियाणा को पानी मिला। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में गंगा नहर का बहुत अच्छा प्रभाव है, वहां बहुत पानी मिला। और आपको पता है कि H Y P high yielding product को यूज किया गया है, इसमें बहुत अधिक पानी और बहुत अधिक खाद का प्रयोग किया गया। नेक्स्ट है गुटेनबर्ग असंबद्धता। आपको पता है पृथ्वी की आंतरिक सीमा का जब अध्ययन किया जाता है तो हम कई सारी चीज़ें पढ़ते हैं, उसमें हम मोसाविक डिसकंटिन्यूटी को पढ़ते हैं, गुटेनबर्ग को पढ़ते हैं, रेपिटी को पढ़ते हैं, लेमैन को पढ़ते हैं। उनके डिवाइडेशन के नाम से बटा हुआ है, जैसे मोजाविक क्रस्ट और मेंटल के बीच का स्थान क्या है? क्रस्ट और मेंटल के बीच का स्थान। रैपिटी ये क्या है? बाहरी और आंतरिक मेंटल, ये रैपिटी है, रैपिटी असंबद्धता। क्रोडवा मेंटल, यही क्या है आपका आंसर है। इसका रैपिटी बता दिया है, क्रोडवा मेंटल का आपको बता दिया है क्या, गुटेनबर्ग। इसी तरह जो हमने बोला लेहमैन, ऊपरी कोड एवं आंतरिक code, higher and lower chord के बीच का जो स्ट्रक्चर है वो आपका क्या कहलाता है? लेहमैन असंबद्धता। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में कौन सा सुमेलित नहीं है? अच्छा, एक क्वेश्चन क्या है, भोरघाट महाराष्ट्र था। तो आपका क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा संबद्ध नहीं है? जनजातियां पूछा है। श्रीलंका में वेदा जनजातियां पाई जाती है, बिल्कुल सही है। स्कॉटलैंड में हाईलैंडर पाई जाती है, बिल्कुल सही है। जॉर्जिया में पाई जाती है क्रैकर। एटाज है फिलीपींस की। कहाँ की जनजाति है? फिलीपींस की। नेक्स्ट है आपका, उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के बारे में कौन सा कथन सही है? पश्चिमी उत्तरी प्रशांत क्षेत्र में इन चक्रवातों को टाइफून कहा जाता है। तो हम आपको थोड़ा सा याद करने के लिए बताते हैं कि चाइना में जो आते हैं उन्हें टाइफून कहते हैं, जो अमेरिका में आते हैं उसे हरिकेन्स कहते हैं। तो ये क्या हो गया? चला गया। एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात तेजी से घूमने वाला तूफान है जो उष्णकटिबंधीय महासागरों से उत्पन्न होता है। बिल्कुल सही, ये एकदम सही है। इस प्रकार के चक्रवातों का व्यास 200 से 500 किलोमीटर तक होता है और जो 1000 किलोमीटर तक बढ़ सकता है। कितने किलोमीटर तक बढ़ सकता है? 1000 किलोमीटर तक बढ़ सकता है। बिपरजॉय एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात था, तो आपको पता है कि बिपरजॉय एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात नहीं था। तो यहाँ पर क्या होगा? केवल दो सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट इधर आते हैं। पाक जल डमरू मध्य तथा मन्नार की खाड़ी के सक्रिय समुद्री जलमार्ग के कारण कौन सा देश है जो भारत से अलग हुआ है? ये जैसे अभी हमने आपको पासेस पढ़ाए हैं ना, बिल्कुल उसी से रिलेटेड है। तो एकदम सही से आंसर दीजिए सोच के कि ये इसका आंसर क्या होगा, क्योंकि हमने आपको अभी जस्ट बताया है डुंकन पास के बारे में। तो आपको पता है श्रीलंका अलग होगा, वही एक देश ही हमारे पास पास में है। ठीक है, भारत में प्रमुख नीतिगत रेपो दर का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? देखिए सब चीज़ को रेगुलेट आरबीआई के द्वारा किया जाता है, पर यहाँ पर दिया हुआ है उच्च अधिकारी प्राप्त मौद्रिक नीति समिति, तो जो मॉनेटरी पॉलिसी का फॉर्मेशन करते हैं बिल्कुल उन्हीं के द्वारा किया जाता है। ठीक है, वैश्विक भूख सूचकांक स्कोर को मापने के लिए कौन सा सूचकांक सही नहीं है? शिशु मृत्यु दर सही है, अल्प पोषण सही है, बच्चे का अल्प विकास सही है, तो बच्चों का अपक्षय या बाल अपक्षय वेस्टिंग सही नहीं है, इसको काउंट नहीं किया जाता है।
भारत में गरीबी का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? अभी पॉवर्टी इंडेक्स आया था, जब हम करंट में आपको पढ़ा रहे थे तो हमने बताया था नीति आयोग के कार्यदल द्वारा। किसके द्वारा? NITI Aayog. Data collection analysis का सारा काम ये लोग करते हैं। प्राथमिक घाटा क्या है या प्राइमरी डेफिसिट क्या है? जैसे जब भी आप बात करते हो प्राइमरी डेफिसिट की, आपको छोटा सा फॉर्मूला याद रखना है, fiscal deficit minus payment interest, कि वही आपका प्राथमिक घाटा है ना, ओरिजिनल है। अगर आप जैसे सरकार बहुत सारे देशों से लोन ले रखी है, वर्ल्ड बैंक से ली है, आईएमएफ से ली है, एआईबी से, ऐसे संस्थानों से लोन ले रखा है, तो हमारा टोटल लॉस उसे कैसे निकालेंगे? हमारे फिजिकल डेफिसिट से क्या माइनस कर देंगे? पेमेंट इंटरेस्ट को माइनस कर देंगे, तो हमारा प्राथमिक घाटा निकल आएगा। अब आता है निम्नलिखित में कौन सा असत्य है? मेक इन इंडिया देश में उद्यमिता को बढ़ावा देना था, ठीक है। ये आई थी 25 सितंबर सितंबर 2014। सागरमाला बंदरगाहों का आधुनिकीकरण, बिल्कुल सही है, बंदरगाहों का आधुनिकीकरण करने आई थी ये योजना और इसकी शुरुआत हुई थी 25 मार्च 2015। हृदय योजना, मुफ्त गैस लेना एकदम गलत है। मुफ्त गैस में आपको मुफ्त गैस भी नहीं, उज्ज्वला योजना सब्सिडी के तहत दिया जा रहा था। हृदय योजना आपकी हेरिटेज साइट से, हेरिटेज साइट्स के लिए, विरासत स्थलों के लिए, और ये योजना आपकी आई थी 21 जनवरी 2015। उड़ान योजना, उड़े देश का आम नागरिक, 21 अक्टूबर 2016। तो इन चारों योजनाओं के बारे में बता दिया तो आपको पता चल गया कि हृदय योजना किससे रिलेटेड है, विश्व विरासत, विश्व विरासत स्थलों से रिलेटेड है, ठीक है। समावेशी समृद्धि के लिए आवश्यक है अधोसंरचना का विकास, कृषि का पुनरुद्धार, शिक्षा एवं स्वास्थ्य का। समावेशी का मतलब ही है ऐसा विकास जिसमें सब चीज़ कंप्लीट फॉर्म में है, जिसमें इंफ्रास्ट्रक्चर भी चाहिए, एग्रीकल्चर भी स्टैब्लिश फॉर्म में हो, जिसमें मशीनाइजेशन मैकेनाइजेशन हो चुका हो, लोग नहीं कर रहे हो खेती, ठीक है, बड़े बड़े फॉर्म्स के रूप में हो, और एजुकेशन और स्वास्थ्य तो निभाता है, तो उपयुक्त सभी। निम्नलिखित में से कौन सी तरलता समायोजन की या ऊपरी सीमा है? देखिए जितनी परिभाषाएं फटाफट एक बार आपको बताते हैं। बैंक रेट वह रेट है जिसमें आरबीआई कॉमर्शियल बैंक्स को ऋण देता है, तो बहुत लिक्विडिटी पे चेंज नहीं आएगा। दूसरा सीआरआर या कैश रिजर्व रेशियो, जब भी आ, जब भी क्या होता है कि आपको क्रेडिट ओपन करना होता है तो क्रेडिट चेंज के लिए क्या होता है कि कुछ पैसा आपको या कुछ चीज़ें आपको किसके पास रखनी होती है, आरबीआई के पास, ठीक है।
एक आता है S L R, structural liquidity ratio. कुछ कुछ पैसा या कुछ अमाउंट या कुछ सोना कुछ अपने पास रखना होता है उस बैंक को जो क्रेडिट ऑफ कंट्रोल कर रहा होता है, जो कंट्रोलिंग का काम करता है क्रेडिट को। आता है रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट। अब देखिए इसकी परिभाषा और आपको बात समझ में आई, तरलता समायोजन कैसे करते हैं, निचली और ऊपरी सीमा। रेपो रेट का मतलब है कि जब आरबीआई कॉमर्शियल बैंक आरबीआई से लोन ले रहे हैं, बट अब लोन दो शर्तों पर मिलेगा, एक मॉर्गेजिंग, कुछ गिरवी रखो, और लोन क्या होगा, शॉर्ट टर्म होगा। रिवर्स रेपो रेट जस्ट उल्टी परिभाषा कि जब आरबीआई कॉमर्शियल बैंकों से लोन ले, कंडीशन वही कि मॉर्गेजिंग और शॉर्ट टर्म प्रोसेस, ठीक है। तो रिवर्स रेपो रेट आपको बता दिया हमने। निम्नलिखित में कौन सा पंचवर्षीय योजना में प्रयुक्त विकास का मॉडल है? प्रथम पंचवर्षीय योजना 1951 से 56, हैरोड डोमर मॉडल। महालनोबिस 1956 से 61, एस चक्रवर्ती यानी कि इनका जॉन सैंडी एंड सुकुमार चक्रवर्ती मॉडल है, ये 1966, अ, 1961 से 66। फिर आपको पता है 66 से 69 में एनुअल प्लान आया था, गैप हो गया था योजनाओं में, ठीक है, एनुअल प्लान। महालवीर रुद्र मॉडल नहीं है, L S Manne and Ashok Rudra model. क्या नाम है इसका, इनका? L S Manne and Ashok Rudra model. तो आपको क्लियर हो गया होगा, अशोक रुद्रा नाम है उनका, ना कि महावीर। 1969 से 74 तक ये योजना चली थी। बिहार का क्षेत्रफल भारत का 2.86% है, फैक्ट है, सीधा आपको बता दिया हमने। अब देखिए कौन कौन से इसमें मेल मिलाप हो रहे हैं। राजीव गांधी जैविक उद्यान पटना, वाल्मीकि नगर अभ्यारण्य चंपारण, कैमूर अभ्यारण्य रोहतास, गौतम बुद्ध अभ्यारण्य बोध गया और राजगीर नालंदा। बस कर लीजिएगा आप लोग। अंतर्राष्ट्रीय कोष संबंध के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? यह किसी भी देश को ऋण प्रदान कर देता है। तो पहली बात, आईएमएफ बना था 1944 में, 1945 से एस्टैब्लिश हुआ। जब यह बना था तो 29 कंट्रीज इसके मेंबर थे, वर्तमान में 190 देश हैं। कितने देश हैं? 190 कंट्री हैं, 190 कंट्री है। यह केवल विकसित देशों को ऋण प्रदान करता है? जी नहीं, यह केवल सदस्य देशों को प्रदान करता है। एक सौ नब्बे देश हैं, टोटल 198 कंट्री है, आठ छोटे मोटे आइलैंड होंगे, तो मतलब सबको एक तरीके से दे रहा है, तो यह केवल सदस्य देशों को ऋण प्रदान करता है, यही कथन सही है। किसी वित्तीय वर्ष के दौरान सरकारी व्यय को योजनागत व्यय एवं गैर योजनागत व्यय का वर्गीकरण बंद कर दिया गया, 2017-18 में बंद कर दिया गया था, फिर डेफिसिट बढ़ रहा होगा इसलिए बंद कर दिया गया। सरकार कितना खर्चा वहन करेगी। किसी देश का सकल घरेलू उत्पाद है एक वर्ष में उत्पादित होने वाले व्यापार योग्य सामानों का कुल मूल्य। मैं परिभाषा बताती हूँ, आप खुद समझ आएंगे। जीडीपी की परिभाषा सामान्य सी परिभाषा है, किसी देश के भीतर एक साल में, किसी देश की सीमा के भीतर एक साल में जो भी वस्तुएं और सेवाओं का टोटल योग है वो कहलाता है क्या, जीडीपी। तो यहाँ पर सिर्फ व्यापार दिया है, व्यापार क्या है आपका टर्शरी है। एक वर्ष के भीतर मौद्रिक एवं गैर मौद्रिक वस्तुओं और सेवाओं का कुल मूल्य नहीं, टोटल फॉर्म में आएगा। एक वर्ष के भीतर किए गए आर्थिक लेन देन गलत, तो उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, इधर आ जाइए। बिहार की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारकों में शामिल नहीं है। हिमालय कुल पिघलता है तो खूब बाढ़ आती है, ठंडी हवाएं आती हैं। कर्क रेखा झारखंड से होकर गुजरती है तो बिल्कुल प्रभावित करता है। बंगाल की खाड़ी चक्रवात आते हैं तो बिहार प्रभाव पड़ता है। नॉर्वेस्टर्न हवाओं का प्रभाव नहीं है, सीधा आंसर। निम्नलिखित में स्थान पर अशोक के अभिलेख लौरिया नंदगढ़ चंपारण से मिले हैं, लौरिया अरेराज चंपारण से मिला है, रामपुरवा चंपारण से मिला है, मतलब क्या है, उपयुक्त सभी। आत्मनिर्भर भारत के साथ निश्चय योजना में निम्नलिखित किस बिंदु पर बात नहीं की गई है? शिक्षा की व्यवस्था पर बात नहीं की गई है। क्यों, मैं आपको अभी इसका पूरा डिटेल फॉर्म में एक एक करके बताती हूँ कि <clears throat> क्या क्या किया गया है। पहला है आपका युवा शक्ति और बिहार की प्रगति। दूसरा है हर खेत तक सिंचाई। दूसरा क्या है, हर खेत तक सिंचाई। तीसरा है स्वच्छ शहर विकसित शहर, मतलब सफाई के लिए किया गया है, सिंचाई के लिए किया गया है, युवा शक्ति के लिए किया गया है। चौथा है स्वास्थ्य सुविधा सबके लिए। पांचवा सशक्त महिला सक्षम महिला। छठवां स्वच्छ गांव समृद्ध गांव। सातवां सुलभ संपर्कता। तो किसकी बात नहीं की गई है? शिक्षा की उत्तम व्यवस्था की बात नहीं की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन इधर है आपका आजाद दस्ता। आजाद दस्ता नामक संगठन का किस उद्देश्य से गठन किया गया था? तो चलो बताओ, अभी मैंने आपको बहुत ज्यादा डिटेल में इन चीजों के बारे में बताया था कि क्यों गठन किया गया था, कब किया गया था। अरे अंग्रेजों के विरुद्ध आतंकवादी कार्यवाही करने के लिए किया गया था उस समय, जिसका जैसे चल रहा था वो उसको भारत से अंग्रेजों को भगाने का प्रयास कर रहा था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में प्रांतीय सभा की स्थापना अधिनियम किस अधिनियम के तहत हुई? 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत हुई, जिस वक्त शुरुआत ही हुई थी रेगुलेटिंग एक्स की। बस आपका पेपर समाप्त होने वाला है थोड़ी देर में। बिहार में नंगी हड़ताल निम्नलिखित में आंदोलन से समर्पित है। ये तो मुझे लगता है कि लगभग जितने बच्चे हैं सबको आना चाहिए, और अगर नहीं आता है तो फिर ये मतलब मुझे लगता है कि थोड़ा आप लोग देखिए इस पे कैसे काम होगा। क्या होगा इसका आंसर? सविनय अवज्ञा आंदोलन। ये करंट का डेटा है 2020-21 का। देखिए डेटा जैसे बच्चे बोलते हैं कि 2020-21 का डेटा पूछा गया है, तो मैं हमेशा पढ़ाते वक्त बोलती हूँ कि डेटा इसलिए 2021-20 का पूछा गया है, उसका बेसिक रीज़न ये है कि उस समय जब काउंटिंग हुई है उसके बाद नहीं आई है, तो जब तक नहीं काउंटिंग नहीं आ जाएगी, जब तक आपकी नई काउंटिंग नहीं आ जाती है तब तक आपकी पुरानी काउंटिंग की ही वैल्यू रहेगी। ठीक है, वो चीज़ बदली नहीं जाएगी कि आप सोचें कि बदल दी जाएगी, जब नई काउंटिंग आएगी तभी बदला जाएगा। तो बक्सर, अरवल और अररिया। नेक्स्ट है औद्योगिक, जितना भी बिहार स्पेशल है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। औद्योगिक विकास के लिए बिहार सरकार के उपाय शामिल हैं। बिहार स्टार्टअप नीति 1.2, 1.0, 2.0 का मतलब क्या है यहाँ पे? देखिए यहाँ पे 1.0, 2.0 का मतलब सीधा यहाँ पे ये है कि पहली बार आ चुकी है, दूसरी बार आई है, तो दूसरी बार आई है उसको 2.0 कर दिया गया। सरकार ने बहुत सारी योजनाओं के साथ ऐसा किया है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका मुख्यमंत्री उद्यमी योजना, बिहार सरकार के उपाय में शामिल है। औद्योगिक विकास बियाड़ा आपका डेवलपमेंट एसोसिएशन, मतलब ये चारों सही हैं। ठीक है, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण, सेकेंड, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण पहली बार किस वर्ष जारी किया गया? ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो बताइए किस वर्ष जारी किया गया है बिहार आर्थिक सर्वेक्षण? 2006-7। बिहार आजीविका दीदियों द्वारा संचालित की जाने वाली दीदी की रसोई, अस्पतालों में मरीजों को न्यूनतम मूल्य पर भोजन उपलब्ध कराना। ठीक है, वहाँ पे लोग परेशान हैं, एटलीस्ट भोजन तो मिलना ही चाहिए, ये चीज़ एकदम अच्छी है। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा मिलान गलत है? सात निश्चय योजना, आर्थिक युवा, युवाओं का बल, महिला एवं बाल विकास योजना, मुख्यमंत्री नारी शक्ति योजना बिल्कुल ठीक है। दिव्यांगजन सशक्तिकरण संबल योजना बिल्कुल ठीक है। तो कोरोना सहायता, दुलार रणनीति, ये आपका बिल्कुल गलत है। जितना भी बेसिक करंट अफेयर्स था हमने आपको बता दिया है। ये मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस आपके मैथ के सर सॉल्व करवाएंगे। जहां भी आप लोग को डाउट लगे आप लोग पूछ सकते हैं कमेंट के थ्रू, या फिर आप लोग test series ज्वाइन कर लीजिए। मेरा सजेशन यही है। आ, बार बार मैं आप लोगों से कह रही हूँ कि 69 बैच का आस्था ने बीपीएससी test series स्टार्ट कर दिया है और आ, मैं हमेशा बोलती हूँ कि ह्यूमन एरर से बचना है तो प्लीज़ मेक अ प्रैक्टिस। आप प्रैक्टिस करेंगे वही आपको बेहतर बनाएगा। और आ, मैं हमेशा बोलती हूँ कि जितना एफर्ट लगा सकते हैं लगा लीजिए। जीवन में इस बात का दुख नहीं होना चाहिए कि काश हम करते तो हम अच्छा कर लेते। थैंक यू बच्चों।